परम श्रद्धेय इस केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान के कुल सचिव जी और काशी हिंदी विश्वविद्यालय से आए हिंदी विभाग के प्रोफेसर मनोज कुमार सिंह जी, आपका तहे दिल से स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। बड़ा अच्छा सुयोग रहा कि आप इस कार्यक्रम में उपस्थित हो गए। प्रोफेसर मनोज कुमार सिंह जी। कार्यक्रम शुरू होने के पहले एक छोटा सा और कार्यक्रम है। एक इक्कीस सितंबर को वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन हुआ था संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार की के आदेशानुसार, जिसमें हमारे छह विद्यार्थी प्रथम, द्वितीय और तृतीय पक्ष और विपक्ष में स्थान प्राप्त किया था उन्होंने। हमने सोचा कि शुभ अवसर पर कुल सचिव जी के करकमलों से यह सम्मान सर्टिफिकेट और उसके साथ एक पुस्तक है बोधचर्या अवतार, विद्यार्थियों को दे दिया जाए। विपक्ष में सिद्धार्थ नेगी जी अपना वक्तव्य दिए थे। विषय था कि बाह्य स्वच्छता ही सच्ची स्वच्छता है, ये विपक्ष में बोले थे। मैं सिद्धार्थ जी से अनुरोध करता हूं कि वे कुलसचिव जी के हाथों से सम्मान लें। पक्ष में प्रथम स्थान मिला है कुमारी आरती नेगी जी को। अगर आई हो तो पुरस्कार ले लें, अरे सम्मान ले लें अपना। पक्ष में द्वितीय स्थान राजन लामा को मिला है, लेकिन वो दुर्योग से अस्वस्थ हैं, उनका ये क्या कहते हैं सम्मान ले रहे हैं सिद्धार्थ नेगी जी, दे देंगे जाकर के। पक्ष में द्वितीय स्थान प्राप्त किया है संतोष कुमार जी, आप आइए और अपना सम्मान लीजिए। संतोष कुमार जी। नमग्याल खंडू, आप पक्ष में बोले हैं, आपको तृतीय स्थान मिला है, अगर हो तो आ जाइए। राजकुमारी विपक्ष में तृतीय स्थान आपको मिला है, अगर हो तो आइए, नहीं तो कोई आ जाइए, आप आई हैं। ताली आप लोग बजा दीजिए उत्साहवर्धन के लिए। यही है।
मैं अपने इस केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान की ओर से, प्रशासन की ओर से, अपनी ओर से, विभाग की ओर से जिन लोगों ने प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान प्राप्त किया उनको बहुत बहुत बधाई देता हूँ और इन लोगों का वक्तव्य भी बहुत अच्छा हुआ था। इसी के साथ मैं अपने कुल सचिव जी के प्रति आभार व्यक्त करता हूँ जिन्होंने इस कार्यक्रम के लिए अपना अमूल्य योगदान दिया। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आदरणीय प्रोफेसर मनोज कुमार जी से अनुरोध है कि रजिस्ट्रार साहब के बगल में जाकर के आप विराजमान हो जाइए, उनका निर्देश है। प्रोफेसर मनोज कुमार जी, सौभाग्य से मनोज कुमार जी किसी और काम से यहाँ आए थे गोपनीय कार्य के निमित्त, और आपसे हमने अनुरोध किया, हमारे अनुरोध को आपने स्वीकार किया। गांधी जी की प्रासंगिकता पर मनोज कुमार जी अपना एक छोटा सा वक्तव्य देंगे। मैं आपको आमंत्रित करता हूँ, आइए और अपना वक्तव्य, सारगर्भित वक्तव्य दीजिए। प्रोफेसर मनोज कुमार सिंह जी।
आदरणीय रजिस्ट्रार साहब को इसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रिया देना करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे गांधी को याद करने और उन्हें प्रणाम करने का यह अचानक एक अवसर दिया है और इस पवित्र संस्थान में यहाँ के तमाम वरिष्ठ प्रोफेसर्स, छात्र और शिक्षा की दुनिया से जो लोग भी जुड़े हैं, मैं सबको प्रणाम करते हुए गांधी पर अपनी कुछ बात, क्योंकि कोई मैं मानसिक रूप से इसके लिए तैयार नहीं था। मैं चाहता था सुनना और राकेश जी भी आ गए और इनका बहुत बहुत स्वागत है और इनको तो अनुमत हो राकेश जी तो मैं अपनी बात कुछ, हाँ तो मित्रों, अगर ये पूछा जाए कि 20वीं शताब्दी की मनुष्यता ने कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें हासिल की हैं, तो मुझे लगता है कि वैसी बहुतेरी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन उसमें एक नाम गांधी का नहीं छूटेगा। ये सवाल जब यूरोप के दौर दौरे पर थे लोहिया जी, तो उनसे ब्रुम्सफेल्ड नाम के एक पत्रकार ने पूछा कि आपकी नज़र में 20वीं शताब्दी की दो महत्वपूर्ण उपलब्धियां क्या हैं? तो लोहिया जी ने कहा कि अणुबम और गांधी।
ब्रुम्सफेल्ड मार्क्सवादी अप्रोच का पत्रकार था, उसने कहा और लेनिन? तो उन्होंने कहा कि लेनिन बीसवीं शताब्दी की कोई मौलिक देन नहीं है, वो मार्क्स की प्रतिध्वनि है। ब्रुम्सफेल्ड ने अपनी असहमत दर्ज की और उसमें जोड़ा उसने कि एक ऐसी प्रतिध्वनि जो इतिहास के गलियारे में गूंज कर बहुत बड़ी हो गई। लेकिन लोहिया जी मुस्कुरा करके आगे निकल गए। उनका यह मानना था कि गांधी बीसवीं शताब्दी की एक, एक पोल गांधी और दूसरा अणुबम, और ये, ये दो युग्म हो सकते हैं गांधी के मूल्यांकन का, उनकी प्रासंगिकता का, कि इक्कीसवीं शताब्दी एक नई तरह के वैश्विक संकट के बीच तमाम छोटे-छोटे राज्य और राष्ट्र और संस्कृतियां और उसके निवासी अपने ढंग से संघर्ष कर रहे हैं। इस संघर्ष से बाहर जाने का, इस संघर्ष से मुक्त होने का क्या रास्ता होगा, जो दुनिया चल रही है इसको और सुंदर और शोभन बनाने का। और दुनिया का मतलब हम मैं भिन्न-भिन्न राज्यों और राष्ट्रों के तई ही बात कहना चाहता हूं कि बहुत सारे राष्ट्र जो अंदरूनी शत्रुओं से भी लड़ रहे हैं और जो बाहरी शत्रुओं से भी लड़ रहे हैं। लगभग दुनिया के सारे राष्ट्र अभी बनने की ही प्रक्रिया में हैं, क्योंकि सबने अपनी सहूलियत के हिसाब से अपनी सीमा के भीतर एक शत्रु खोज लिए हैं और बाहर शत्रु वैश्विक स्तर पर तो पहले से भी मौजूद हैं। तो इस, इस लड़ाई के इस दौर में क्या रास्ता हो सकता है? गांधी इस रूप में प्रासंगिक हैं कि वो कहते हैं कि प्रेम और भाईचारा यही एक तरीका है जिससे हम सारी दुश्वारियों को पार कर सकते हैं। अब इसे हम इन दोनों मानकों को तोल सकते हैं कि इक्कीसवीं शताब्दी के इस दूसरे शतक में, दशक में जो आज के सामने हमारा विश्व है और हमारा भारत है, उसके संकट को हम कैसे उसके संकट से जूझें, वो कौन सा रास्ता होगा, वो कौन सा तरीका होगा जिससे हम अपने समय की जो चुनौतियां हैं, जो भारतीय राष्ट्र और राज्य की चुनौतियां हैं, उनसे कैसे मुक्त हों। मित्रों, अठारह सौ तिरानवे एक बहुत ही ऐतिहासिक वर्ष है हिंदुस्तान के इतिहास में। तीन बड़ी घटनाएं घटित होती हैं। विवेकानंद विश्व संसद को संबोधित करने के लिए शिकागो जाते हैं और बंबई में अपनी असफल वकालत छोड़ करके गांधी जी साउथ अफ्रीका एक गुजराती व्यापारी की कोर्ट पैरवी के लिए, उसको सलाह देने के लिए साउथ अफ्रीका जाते हैं। और इस बनारस में उसी साल एक और महत्वपूर्ण घटना हुई, नागरिक प्रचारणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे।
ये तीन बड़ी घटनाएं अठारह सौ तिरानवे में घटी थी, जिनका जो इतिहास में फैल गई और उनका अपने ढंग से उनको याद किया जाना चाहिए। 1914 में जब गांधी लौट करके भारत आते हैं, इस बीच में उन्होंने साउथ अफ्रीका में लगभग डेढ़ लाख भारतीयों की, मात्र संख्या उनकी डेढ़ लाख थी, जो प्रवासी भारतीय थे, जिनके संवैधानिक अधिकारों की वो एक लड़ाई लड़ते हैं। यह लड़ाई लड़ते हुए वो जेल की यात्रा भी करते हैं, उनकी पत्नी कस्तूरबा भी जेल जाती हैं, उनके बहुत सारे सहयोगी, लेकिन अंततः वो सरकार को यह मनवाने में सफल हो जाते हैं कि प्रवासी भारतीयों के साथ नागरिकों की तरह व्यवहार किया जाए। और बहुत सारी ऐतिहासिक चीजें हैं जो आप, उनकी एक पहचान बन चुकी थी। 1909 में उसी केस की पैरवी के संदर्भ में वो लंदन की यात्रा पर थे और लंदन से फिर जब वो साउथ अफ्रीका लौट रहे थे तो पानी की जहाज पर उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी, हिंद स्वराज। 1909 में जहाज पर यात्रा करते हुए उनके सपनों का भारत कैसा होगा, उसकी संस्कृति कैसी होगी, उसमें औद्योगिकीकरण के लिए क्या जगह होगी, उसके मनुष्य के जीवन में, उसके राष्ट्र के जीवन में धर्म की क्या जगह होगी, बहुतेरी सवालों पर वो खुद से सवाल करते हैं और जवाब भी देते हैं। वो बहुत पतली सी पुस्तक हिंद स्वराज 1909 में, गांधी के सपनों का भारत। अभी भारत में उनका गहरा और व्यापक अनुभव नहीं है। 1914 में जब वो आते हैं तो उन्हें एक ऐसा देश मिला है जिसका नेतृत्व भारतीय राष्ट्र है और उसके पहले वो दो गुटों में विभाजित है। मुस्लिम लीग 1906 में, छह में गठित हो चुकी है और कांग्रेस के भीतर कुछ मध्य वर्ग, एलिट मध्य वर्ग के लोग उसकी सदस्यता लिए हुए हैं और सालाना बैठकें जो उत्सव धर्मिता से ज़्यादा संचालित होती थी, देश के बड़े-बड़े शहरों में आयोजित होती थी, जैसे आज के समय में अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन आयोजित हो रहे हैं पूरी दुनिया में। तो वो एक उत्सव धर्म मिलने जुलने का, खाने पीने का और एक याचना और प्रस्ताव जैसी कुछ चीजें। गांधी 1915 में पहली बार जब कांग्रेस को संबोधित करते हैं तो उसके मन से कहते हैं कि इसे गांवों की ओर जाना होगा, इसकी सदस्यता से ये पाबंदी हटानी पड़ेगी, आम भारतीयों को सदस्य बनाना पड़ेगा। कांग्रेस का पूरा कायाकल्प करते हैं वो, पूरी कांग्रेस बदल जाती है उनके आने के बाद, और वो फिर पूरे देश की यात्रा पर निकलते हैं और वो कहते हैं कि इस देश को समझना पड़ेगा। वो राजनीति पर दो साल तक, अगले दो साल तक, सत्रह अठारह तक, वो ये बहुत लंबा हो जाएगा, मैं संक्षिप्त कर रहा हूं क्योंकि मेरी बहुत ही रुचि का ये विषय है कि दो तीन वर्षों तक कांग्रेस, गांधी भारत की राजनीति पर कुछ नहीं बोलते। वो भारत की जन को समझने की कोशिश करते हैं, यहाँ की समस्याओं को समझने की कोशिश करते हैं। वो जो उनका संघर्ष है वो तिहरे स्तर का संघर्ष है। एक जो इंटरनल कंट्राडिक्शन है इंडियन सोसाइटी के, जिसमें अंबेडकर जैसे नेताओं का तीस के दशक में उभार है, तीस के दशक के अंतिम अंतिम समयों में ही भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद जैसे लोगों का उभार है, उससे भी उनको संवाद कायम करना पड़ता है। और सबसे बड़ा सवाल है हिंदू मुस्लिम एकता का सवाल, जो उस दौर के राष्ट्रीय जीवन का सबसे बड़ा सवाल था, जो कॉलोनियन सरकारें थी, औपनिवेशिक सरकार उनकी नीतियां आइडेंटिफाई कर रही थी। एक जो नई बात मैं गांधी के बारे में सोचता हूं, जो मुझे लगता है कि यह देश कुछ और होता। 1905 का बंग भंग, बंगाल जब विभाजित हुआ, कोई इतना बड़ा नेता नहीं था, लेकिन हिंदू और मुसलमानों ने मिल करके बंग भंग के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी और करजन जैसे तानाशाह वायसराय की उपस्थिति के बावजूद बंग भंग का प्रस्ताव खारिज हुआ था। 1909 में न जाने अनजाने कभी कभी होता है, मैं अभी भी उन्हें अपने पिता की तरह लेता हूं, कुछ असफलताएं पिता की भी होती हैं, वैसे राष्ट्रपिता की भी जीवन में। मैं सोचता हूं कि यह विकल्प होता कि उन्होंने खिलाफत को एड्रेस न किया होता। जो खिलाफत अपनी जड़ों से कट चुका था, जो तुर्की और मध्य एशिया नए नई दुनिया में प्रवेश कर रहा था, उसमें खिलाफत को गांधी ने एड्रेस किया और इससे ये बुनियाद तय हो गई कि हिंदुस्तान के आगे की पॉलिटिक्स हिंदू और मुसलमान के आधार पर तय होगी। उनकी नीयत में कहीं कोई खोट नहीं थी। यही मुझे अब्राहम लिंकन याद आते हैं कि अमेरिका का गृहयुद्ध जब छिड़ा था और उसके सेनापति पराजय पर पराजित, पराजित पर पराजित होते जा रहे थे, लगातार वो सेनापतियों को बदलता जा रहा था, लगभग व्हाइट हाउस से कुछ ही दूरी पर शत्रु रह गए थे जो अमेरिका को बांट देना चाहते थे, लेकिन अब्राहम लिंकन झुका नहीं। इस अब्राहम लिंकन की जो यह स्ट्रेटजी है, निर्णय की यह क्षमता है, हमें 46, 47, 48 के गांधी में दिखाई देती है। वो लगातार क्रिप्स मिशन, वेबल, माउंटबेटन सबके सामने ये कहते रहते हैं, अखंड भारत चाहिए मुझे, अखंड भारत चाहिए मुझे। लेकिन 47 तक काफी कमजोर पड़ गए थे गांधी। कांग्रेस कार्य समिति में सम्मान तो था उनका, लेकिन अब उनके पास न तो एक आमरण अनशन करने की क्षमता थी और न ही कांग्रेस के सदस्यों को समझा पाने की। उन्होंने एक अंतिम चाल चली थी अपनी समझ से, अंग्रेजों से कहा कि तुम मेरा देश छोड़ करके चले जाओ। अंग्रेजों ने कहा कि इस देश में गृह युद्ध छिड़ जाएगा और सिविल वार आप चाहते हैं, और लोग, और 46 में बंगाल में और पंजाब में ये छिड़ चुका था। गांधी को लगा कि शायद अंग्रेज बिना इस प्रस्ताव के वापस चले जाते तो कांग्रेस के नेतृत्व में एक अखंड भारत बनता। मुझे याद आता है कि अब्राहम लिंकन की तरह वो सोच रहे थे कि हो सकता है कि मार काट के बाद कुछ लोग मारे जाएंगे। एक अहिंसावादी व्यक्ति जिसने जीवन भर अहिंसा का प्रयोग किया, अहिंसा के आगे वो कुछ भी सुनने के लिए नहीं तैयार थे। छियालीस सैंतालीस में उनका मन ये कर रहा था कि अंग्रेज भारत को छोड़ के चले जाते और इस प्रस्ताव पर अब और बहस न होती।
उन बहसों में बहुत सारी चीज़ें हैं, उस पर बहुत सारे लिटरेचर मौजूद हैं, किताबें मौजूद हैं, लेकिन उन सब किताबों को लुई फिशर, अभी अभी रमेश रामचंद्र गुहा की एक बहुत मोटी किताब गांधी आफ्टर 1914 ये फोर्टी फोर्टीन उन्नीस सौ चौदह के बाद गांधी, एक बड़ी मोटी इसकी किताब अभी अभी इधर पिछले महीनों आई है। उन जितने स्रोत उपलब्ध हैं उनको देख के ही लगता था कि गांधी देश का विभाजन नहीं चाहते थे। वो चाहते थे कि एक एक मिला जुला जिसके लिए हमने संघर्ष किया लगातार, और यह देश, एक छोटी सी बात कह करके, क्योंकि ये बहुत लंबा और बहुत दिलचस्प मौजू विषय है और मौजू भी है और वो आज के समय में बहुत चुनौतीपूर्ण भी है। 1818 में एक किताब ब्रिटिश इंडिया पर आई थी, जो अंग्रेज अंग्रेजों के जमाने में भारतीय राज, मिल की किताब थी। और जेम्स मिल ने इस किताब में एक चैप्टर, जैसे हम लोग थीसिस लिखवाते हैं बच्चे से तो उसका चैप्टराइजेशन करते हैं, तो उसने एक चैप्टर बनाया उसका, हिंदू इतिहास, मुस्लिम इतिहास और ईसाई इतिहास, ईसाइयों का तीन भाग में उसने बांटा। और उसने ये कहा कि दसवीं शताब्दी के बाद का जो दौर है वो इस्लाम का दौर है और उसके बाद फिर ईसाइयों का। उसने ये समझाने की कोशिश की कि यहाँ धर्म से ही राजसत्ताएं संचालित होती थी, हिंदू धर्म के शासक, फिर इस्लाम धर्म के शासक और फिर आधुनिक बनाने के लिए ये दोनों बहुत ही पिछड़ी हुई शासन पद्धतियां थी, उनको विकसित करने के लिए ईसाइयों की जो मौजूदगी है, वो अंग्रेजों की जो मौजूदगी है, उसको जस्टिफाई करने की उसने कोशिश किया। जेम्स स्मिथ की किताब जो बीसवीं शताब्दी में आती है, उसके आने के पहले तक जेम्स मिल महत्वपूर्ण इतिहासकार हैं जिसने सारे मध्यवर्गीय भारतीय आधुनिक व्यक्तियों का दिमाग बनाया। क्या ये देश नागरिकों का देश है? क्या यह देश यहाँ के रहने वालों का देश है? इस हिसाब से अगर कोई बातचीत बीसवीं शताब्दी में हुई होती तो हमें लगता है कि इस, इस देश का विभाजन न स्वीकार करना पड़ा होता, और नहीं अभी विभाजन के बाद भी एक नई तरह के का जो संकट है जिससे हम गुजर रहे हैं। मोटे तौर पर मैं गांधी को समझते हुए यही समझता हूं कि एक व्यक्ति जो किसी का नहीं था, जो सबका बनना चाहता था, लेकिन वो किसी का नहीं बन पाया। कट्टर हिंदूपंथी संगठनों ने उन्हें विधर्मी समझा, इस्लाम वालों ने उन्हें हिंदू धर्म के प्रवक्ता के रूप में लिया, औपनिवेशिक शक्तियां उनसे घबराती थी और उन्हें लगता था कि इस आदमी को गिरफ्तार करना मतलब देश में एक बड़ी क्रांति का मच जाना है। कांग्रेस, भारतीय जनता में जो उग्रपंथी विचार के लोग थे, उनका यह मानना था कि गांधी एक मध्यस्थ की भूमिका में है, एक सेफ्टी वाल्व की तरह काम कर रहे हैं अंग्रेजों और आम भारतीयों के बीच में।
वो आदमी सबकी निगाहों में संदिग्ध था, लेकिन बेशक एक बहुत ही ईमानदार और अपनी जनता से प्रेम करना करने वाला व्यक्ति, जिसने जीवन में ये प्रण की तरह लिया था कि एक सामान्य व्यक्ति की तरह जीवन जीऊँगा। पाँच गज की एक धोती जब देश की पूरी यात्रा करने के बाद उन्हें लगा कि अस्सी प्रतिशत भारतीय तो गरीब हैं, उनको तन ढकने के लिए कपड़ा नहीं है। गांधी ने कभी अपना तन नहीं ढका। वो वायसराय से मिलने जब 1932 में इंग्लैंड भी गए हैं तो एक ही धोती नीचे से ऊपर तक पहन करके गए हैं। चर्चिल जैसे व्यक्ति ने उन्हें नंगा फकीर कहते हुए मिलने से इनकार किया था, लेकिन अपने समय के बड़े राजनीतिज्ञों से, अपने समय के बड़े कलाकारों से और अपने समय के बड़े पत्रकारों से, उस जमाने में गांधी जी को कवर करने के लिए अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस और जर्मनी के पत्रकार उनके साथ साथ होते थे और उनके आंदोलनों में होते थे। उन्होंने नमक तोड़ो आंदोलन एक ऐसी और असहयोग नमक तोड़ो जैसे दो ऐसे प्रयोग किए थे जिससे ब्रितानी सरकार जहाँ कभी सूर्यास्त नहीं होता था, वो ब्रितानी सरकार भी पिछले कदमों पर चली गई थी। बार बार कांग्रेस के वो अथॉरिटी नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद 1944 से लेकर के और सैंतालीस तक अंग्रेजी सरकार के जितने प्रतिनिधिमंडल आए भारत की आजादी के संदर्भ में बातचीत करने के लिए, उन सबने सबसे पहले गांधी से बातचीत की। गांधी लोगों के दिलों में आज भी मौजूद हैं, उस समय भी मौजूद थे। मैं समझता हूं हर ईमानदार व्यक्ति अपने जीवित होते हुए किसी का नहीं हो पाता, क्योंकि वो सच के साथ होता है और हर व्यक्ति अपना सच अपने तरीके से देखता है। गांधी एक त्रासदी, एक त्रासद अंत है गांधी का, लेकिन अपने अंत के साथ भी उन्होंने हिंदुस्तान को महफूज रखने का और इस तरह के किसी भी कट्टरपंथ के खिलाफ, किसी भी अतिवाद के खिलाफ एक आवाज मरते हुए भी गांधी से के मुख से निकलती है, हे राम। यह हे राम प्रेम है, सौहार्द है, भाईचारा है। और दुनिया का कोई भी मुल्क मुझे लगता है कि अणुबम से नहीं, गांधी के उन्हीं मूल्यों के सहारे जीवित रह सकता है, सरवाइव कर सकता है। धन्यवाद।
तेंजिन योनटेन आए और अपना पुरस्कार प्राप्त कर लें। गरिमामय मंच पर आसीन आज की कार्यवाही के अध्यक्ष और इस संस्थान के विद्वान प्रशासक कुल सचिव डॉक्टर आर के उपाध्याय जी, उनके वाम और दाहिने पार्श्व में विराजमान आज के मुख्य वक्ता प्रोफेसर राकेश उपाध्याय जी काशी हिंदू विश्वविद्यालय से पधारे हैं और उनके बगल में डॉक्टर मनोज जी काशी हिंदू विश्वविद्यालय से, जिनका अभी विद्वतापूर्ण व्याख्यान हम सबने सुना।
सर्वप्रथम मैं डॉक्टर रामजी सिंह जी से अनुरोध करता हूं कि वो कुलसचिव जी के अध्यक्षता में आप दोनों विद्वानों को खतक देकर उनका सम्मान करें। डॉक्टर रामजी सिंह जी। खतक समर्पण के बाद आज की औपचारिक कार्यवाही के क्रम में सर्वप्रथम मैं डॉक्टर आर के मिश्रा जी से अनुरोध करता हूं, आर के मिश्रा जी से, कि वे अतिथियों के साथ आकर दीप प्रज्वलन की कार्यवाही को संपन्न कराएं। सम्मानित मंच पर विराजमान हस्तियों को प्रणाम करते हुए महात्मा गांधी की पूज्य आत्मा के प्रति नमन और इस सभागार में उपस्थित अग्रिम पंक्तियों में बैठे इस विश्वविद्यालय के गुरुजन वृंद और प्रिय विद्यार्थियों एवं अभ्यागतों, आज के इस सुप्रभात बेला में आप सबका स्वागत है। व्याख्यानमाला के दूसरे चरण में हम आज यहाँ पूज्य महात्मा गांधी जी के जीवन पर बातें कर रहे हैं। इस कार्यक्रम में आगे बढ़ने के पूर्व मैं गरिमामय मंच पर विराजमान अध्यक्ष महोदय और मुख्य अतिथियों का ध्यान दो मिनट के लिए एक ऐसी कार्यवाही की ओर इंगित करने के लिए प्रार्थना करना चाहता हूं जो कुछ दिनों पूर्व इस संस्थान के श्रद्धेय कुलपति जी और कुलसचिव जी के निर्देश के हिसाब से एक टीम बना करके हम लोगों ने केरल में जा करके वहां के बाढ़ पीड़ितों के सहायतार्थ कुछ कार्य किया है। कुछ पंक्तियां उस विषय में कहना और उस टीम के सहयोगियों के प्रति धन्यवाद कहना, उनका स्वागत करना, ये हमारे लिए लाजमी है। इसलिए मैं इसके लिए अनुमति चाहता हूं माननीय मंच से। स्वागत है। सर्वप्रथम मैं चाहूंगा कि केरला टीम के जो सदस्य यहाँ पर उपस्थित हैं वो कृपया आगे आएं और आज की कार्यवाही के अध्यक्ष कुलसचिव महोदय से मैं चाहूंगा कि उन सबका खतक देकर सम्मान करें, उनका, उनको, उन्हें आशीर्वाद प्रदान करें। केरला टीम के सारे सदस्य आगे आएं। विशेषकर वांगडू जी से अनुरोध है कि वो इस टीम को लेकर के आगे आएं।
यद्यप कुल 10 टीम, 10 मेंबर्स, 10 सदस्य हमारे नेतृत्व में गए थे, लेकिन संभव है कि आज शैक्षिक भ्रमण पर विश्वविद्यालय के बहुत से छात्र चले गए हैं, तो हो सकता है कि वो पूरी 10 की छात्र संख्या न हो। वांगडू जी, आप सबसे पहले आए और खतक प्राप्त करें। ललित आगे आए, क्रमशः आप आगे आए। इस कार्यक्रम के विषय में अत्यंत संक्षेप में मैं कुछ बातें कह करके और आज की कार्यवाही की तरफ अग्रसर होऊंगा। विश्वविद्यालय के प्रशासन की ओर से हम लोगों को निर्देश हुआ था कि 10 सदस्यों की टीम लेकर केरला जा करके वहां के बाढ़ पीड़ितों के सहायतार्थ कार्य किया जाए। हम में से जो भी 10 मेंबर हमें लेकर के जो 10 मेंबर हम लोग थे, हम सभी केरला के विषय में पूरी तरह अनजान थे। कभी अपनी आंखों से हम लोगों ने केरला को नहीं देखा था, किताबों में पढ़ा था, ग्लोब में देखा था, और एकाएक हम सभी लोग ऐसे माहौल में वहां पर पहुंचे तो बहुत सारी समस्याएं हम लोगों के सामने थी। किस जगह हमको काम करना है, कैसे काम करना है, किन लोगों के बीच में काम करना है, लेकिन ऊपर वाले की कृपा से संजोग अच्छा बना और वहां जा करके कुछ ऐसे लोगों का साथ मिला जिन लोगों ने एर्नाकुलम, शायद आपने नाम सुना होगा, एर्नाकुलम में नॉर्थ पेरेवूर एक स्थान है, वहां की कॉन्स्टिट्यूंसी है नॉर्थ पेरेवूर, और उस इलाके में लगभग 20 ग्राम पंचायतों को उन लोगों ने इस कार्य के लिए चुना और 20 ग्राम पंचायतों में से हर ग्राम पंचायत से 15-15 अत्यधिक पीड़ित परिवारों का उन लोगों ने सिलेक्शन किया था। ये मेरी 2-4 दिन से फोन से बातें हो रही थी, वरना एक दिन में संभव नहीं था। और कुल मिलाकर के 20 ग्राम पंचायतों से प्रति पंचायत 15-15 व्यक्ति, यानी कुल 300 परिवारों को हम लोगों ने इसके लिए चुना। और जो भी पैसा और सामग्री हम लोग लेकर के गए थे उन लोगों के सहयोग से वहां पर उसे वितरित करके दूसरे ही दिन फिर रात को ट्रेन पकड़ के हम लोगों को वापस आना पड़ा। तो एक बड़ी मेहनत कश, चुनौतीपूर्ण लेकिन सार्थक यात्रा थी। और इसमें मैंने ये देखा कि जो मेरे साथ टीम गई थी वांगडू जी के समेत, इतनी मेहनत इन लोगों ने किया कि मैं तो एक तरह से बस इन लोगों के साथ भरता, असली काम तो इन लोगों ने किया। तो ये सभी बहुत धन्यवाद के पात्र हैं। और और विशेष करके फूल सी दो बच्चियां, अभी एक बेटी यहां पर आई थी और एक यहां पर नहीं आ पाई है। मैं बताना चाहूंगा कि जिस समय होलसेल में हम लोगों ने वहां राशन खरीदा था, सामानें खरीदा था, बोरों में भर करके ट्रक से आया था, लड़के लोग तो वो बोरे कंधों पर उतार ही रहे थे, लेकिन आप लोगों को ये जान के आश्चर्य होगा कि ये दोनों फूल सी बच्चियों ने अपने पीठ पर बोरे लाद लाद करके ट्रक से उतारे। एक जोरदार तालियां इन बच्चियों के लिए बनती है। मैं दंग रह गया ये देखकर, मुझे डर लग रहा था कि बच्चियां बीमार न हो जाए। मैंने कहा भी इनसे, हंसते हुए इन्होंने कहा कि नहीं सर, हम काम कर लेंगे, उत्साह है हमारे अंदर। और वास्तव में बिना थके और बिना बीमार हुए कार्यक्रम को संपन्न बनाया। बहुत खुशी हुई इस बात से। तमगा मुझे जरूर मिला नेतृत्व करने का, लेकिन उस तमगे का असली श्रेय वांगडू जी के नेतृत्व में जो ये पूरी टीम थी उसको जाता है, इसलिए वांगडू जी के लिए अलग से तालियां। अब मैं आप आज के इस कार्यक्रम की ओर दो पंक्तियां कह करके इसका आगाज करना चाहता हूं। गांधी जी ने जो कुछ किया है उसके परिप्रेक्ष्य में मैं समझता हूं कि ये दो पंक्तियां काफी कुछ बता जाती हैं। युग परिवर्तक, युग संस्थापक, युग परिवर्तक, युग संस्थापक, युग संचालक हे युगाधार। युग परिवर्तक, युग संस्थापक, युग संचालक हे युगाधार, युग निर्माता, युग मूर्ति तुम्हें युग युग तक युग का नमस्कार। अभी आ, हम लोगों को बहुत ही अच्छा वक्तव्य डॉक्टर मनोज जी के तरफ से सुनने को मिला। व्याख्यानमाला कल से चल रही है, इस पर काफी कुछ कहा सुना जा चुका है और हमारे बीच विषय के विशिष्ट विद्वान काशी हिंदू विश्वविद्यालय से पधारे हैं। हम और आप सब उनको उन सुनने के लिए आतुर हैं, इसलिए मैं ज़्यादा समय उन्हें सुनने में नहीं विलंब नहीं करना चाहता। चाहता हूं कि जल्दी से उनका वक्तव्य शुरू हो। एक दो वाक्य से विषय की प्रस्थापना करते हुए हम आगे बढ़ना चाहते हैं।
गांधी जी का जीवन कुल ग्यारह व्रतों में बंधा हुआ दिखाई पड़ता है। वो ग्यारह व्रत कौन कौन से थे? अहिंसा, सत्य, अपरिग्रह, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अस्वाद, अस्पृश्यता निवारण, अभय, सर्वधर्म संभाव, शरीर श्रम और सर्वोदय। तो पाँच महाव्रत जो शुरू के हैं, अहिंसा, सत्य, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह और अस्तेय, ये हमारी भारतीय संस्कृति में, ब्राह्मण संस्कृति में, हिंदू संस्कृति में, बौद्ध संस्कृति में, जैन संस्कृति में महाव्रतों के रूप में विख्यात रहे हैं। लेकिन अन्य जो छह चीजों का गांधी जी ने समावेश किया, वो उनके पूरे जीवन दर्शन पर प्रकाश डालता है। और मुख्य रूप से आज विद्वान जिस विषय पर अपनी बात कहेंगे, ये बात की जो छह चीजें हैं, काफी कुछ उस उस पे आधारित हैं, जिसमें अस्पृश्यता निवारण, गांधी जी हर प्रकार के छुआछूत के विरोधी थे, सर्वधर्म समवाय भी उसी में सम्मिलित है, सारे धर्मों को, सभी जातियों को एक करके देखना चाहते थे, स्त्रियों की समानता के पक्षधर थे। अभय, अभय का मतलब केवल निडर होना नहीं, बल्कि आप ऐसे बने, हर व्यक्ति ऐसा बने कि उससे किसी को डर न हो, यानी उसके प्रति सब, सबके अंदर प्रेम का भाव हो। तो अत्यंत साधारण जीवन से, अत्यंत साधारण जीवन से अपनी जीवन यात्रा प्रारंभ करने वाले गांधी जी सत्य के प्रयोगों को अहिंसा के माध्यम से अपने जीवन में इस तरह लागू करते चले गए कि वो महात्मा बने, राष्ट्रपिता बने, अनुकरणीय बने। और जयंती जब हम किसी की मनाते हैं तो निश्चित रूप से उसके पीछे कुछ भाव होता है, कुछ प्रेरणा होती है, कुछ सीखने की ललक होती है। यूँ ही हम किसी की जयंती नहीं मनाते। अगर यूँ ही किसी की जयंती मनाई जाती होगी तो वो सिवाय कागजी औपचारिकता के और कुछ नहीं है। लेकिन सच्चे मायनों में अगर किसी के व्यक्तित्व और कृतित्व को जयंती के रूप में मनाने की परंपरा अगर हमारे बीच है और उसकी कोई सार्थकता है, तो उसके जीवन से उस जो शिक्षाएँ हैं वो ग्रहण की जानी चाहिए और उसे निरंतर आगे बढ़ाया जाना चाहिए।
अधिक समय न लेते हुए मैं आज अपने बीच पधारे प्रोफेसर राकेश उपाध्याय जी, जो विषय के विशिष्ट विद्वान हैं, उनसे अनुरोध पूर्वक मंच यहाँ आकर अपनी बात कहने के लिए आग्रह करता हूँ। प्रोफेसर राकेश उपाध्याय जी आए और अपनी बात कहें। धन्यवाद।
असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्माऽमृतं गमय। इस अत्यंत पवित्र परिसर में और भारत ही नहीं विश्व इतिहास के सबसे जगमगाते नक्षत्रों में एक पूज्य महात्मा गांधी जी के इस डेढ़ सौवीं जन्म वर्ष शताब्दी महोत्सव के उपलक्ष्य में इस सभागार में उपस्थित सभी परम श्रद्धेय आचार्यगण और सभी विद्यार्थी मित्रों, मंचासीन परमादरणीय अग्रज, इस विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार प्रोफेसर उपाध्याय जी, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में जिनकी छाया हमेशा हमारे ऊपर बनी रहती है, ऐसे परम स्नेही मित्र प्रोफेसर मनोज सिंह जी, आदरणीय डॉक्टर उमेश सिंह जी, हमारे सभी सुपरिचित बंधु जो यहाँ हैं, और आज उन पूज्य आचार्य प्रोफेसर एल एन शास्त्री की स्मृति को भी नमन करता हूँ, जिनसे मिलकर अक्सर अनेक विषयों पर चर्चा वार्ता होती थी। आज इस परिसर में आया तो उनकी सहज एक स्मृति मन में आ गई। मेरा इस परिसर से बड़ा पुराना नाता रहा है। डॉक्टर राम रक्षा त्रिपाठी जी तब हुआ करते थे, तो उनसे मिलने आता था, यहाँ के पुस्तकालय में आता था। कई बार विपश्यना के कार्यक्रम होते थे, तो सम्मिलित होने का सुअवसर तो नहीं मिला, लेकिन उसको नज़दीकी से देखने और जानने समझने का अवसर जरूर मिला।
अब आएगी शायद। अब क्या है, या तो मैं झुकूं, ये तो ऊपर उठेगा नहीं। <laughs> जीवन में झुकने से ही संसार सुनता है। हाँ, झुकने से ही संसार सुनता है, क्योंकि विनम्रता ये बहुत बड़ा आभूषण है। हमारे यहाँ विद्या की जो कल्पना की गई है तो उसका जो प्रथम सूत्र है विद्या ददाति विनयम। विनय यानी जो आपको झुका दे गुरु चरणों में भी और इस अखिल ब्रह्मांड में जो इस एक परमात्मा शक्ति की कण कण में माया विराजमान है, उसके प्रति हमको आह्लादित कर दे। यही विद्या का वास्तविक लक्ष्य है। मैं उन सब विषयों पर धीरे धीरे करके बढ़ूंगा, पर गांधी जी के ही रास्ते, क्योंकि विषय हमारा आज निश्चित है। जब कुछ निश्चित नहीं रहता है तो मन में बड़ा आनंद रहता है, तो कुछ भी बोलिए, लेकिन जब निश्चित रहता है तब अनुशासन रहता है कि आपको उस निश्चित बताए हुए मार्ग पर ही चलना है। हम लोग बहुत समय कॉरपोरेट वर्ल्ड में रहे, नौकरी करते रहे, पत्रकारिता में रहे, तो जो जगत का अनुशासन है उसमें रहने से शरीर, मन, बुद्धि सब थक जाते हैं। अनुशासन की जो कह लीजिए महत्ता, बड़ाई, बुराई, अवगुण, गुण, क्योंकि जब आप आठ घंटे, दस घंटे, नौ घंटे पढ़ते हैं या कोई काम करते हैं, थक जाते हैं। वो आठ घंटे काम करने के बाद कोई और काम दे दे तो ऐसे लगता है कि उसके मुंह पर ही मार दे हम फेंक करके। लेकिन उस आठ घंटे के बाद उस अनुशासन को छोड़ करके घर आ गए और किसी मित्र ने कहा जरा चले फुटबॉल खेल लें, बैडमिंटन खेल लें, कुछ क्रीड़ा करें, कुछ टहल आएं, वो भी एक काम है। लेकिन जो ऊर्जा अभी तक शरीर में नहीं थी वो ऊर्जा अचानक चली आती है। अरे बिल्कुल चलिए, और फिर दो घंटे तीन घंटे आप जमकर अभ्यास करते हैं। मैं कभी-कभी सोचता हूं ऐसा होता क्यों है? दफ्तर में तो आठ घंटे के बाद कुछ काम करने की इच्छा नहीं थी, और यहां मित्र आया घर पर चाय पी और सट फिर निकल गए फुटबॉल के मैदान में, क्रिकेट के मैदान में। थकावट कहां चली गई? तो उसका उत्तर मिला दर्शन में। क्या है? जो कश्मीर शैव दर्शन है, हमारे सब दर्शन मैं उनको एक तुला पर देखता हूं, क्योंकि उन सबकी भावभूमि एक ही है।
वो जो भाव भूमि है, कोई नहीं। हमारे यहाँ तो कहा है, विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गवि हस्तनी और शून्य चैव स्वपाके पंडिता समदर्शिना। भगवान गीता में कह रहे हैं, विद्या विनय से संपन्न ब्राह्मण, गाय, हाथी, कुत्ते और यह जो स्वपच हैं, अंत्यज वाला काम करते हैं, चांडाल हैं, इनमें जो उस एक परमात्मा को देखता है वही पंडित है। अब इस भाव से जो धारा चली है सनातन काल से, उसी धारा में गांधी प्रकट हो रहे हैं, उससे अलग नहीं। गांधी को कितना ऊपर बैठा दिया हम लोगों ने, इतना ऊपर बैठा दिया कि सोचे कि कभी हम गांधी बन सकते हैं क्या, ऐसा सोचते ही डिप्रेशन में चले जाते हैं। इतना ऊपर बैठा दिया। महान तो थे। और गीता में ही कहा है कि महाजनो येन गत सपंथा, श्रेष्ठ पुरुष जब कोई रास्ता संसार में नहीं दिखे तो रास्ता कौन सा है? तो श्रेष्ठ पुरुष जो मार्ग बताते हैं अपने जीवन के अनुभवों से, वही मार्ग चलना चाहिए, वही पथ है। कोई पथ अपने से नहीं सूझ रहा है, वैसे तो अपने से ही सूझेगा। उद्धरे दात्मनात्मानम नात्मानम वो साधयेत आत्मैव ह्यात्मनो बंधुरात्मैव रिपुरात्मना। अपनी आत्मा से ही अपना उद्धार संसार में हर किसी को करना है। हर मनुष्य जीवन को अपने प्रश्न पत्रों का समाधान स्वयं ही करना है, कोई दूसरा सहायता नहीं करेगा। मार्गदर्शन कर सकता है, बता सकता है, पर जब तक अपनी अनुभूति में चीज नहीं आती तब तक कैसे हम कहें कि ये सत्य है। और इसलिए कई बार गुरुओं के साथ भी संवाद विवाद और अनेक प्रकार का हम देखते हैं कि प्रचलन में चीज आती है, उसमें से नए नए पंथ और नए रास्ते बन जाते हैं। क्योंकि गुरु जो बता रहे थे उनकी बात तो अलग थी, मेरी अनुभूति अलग है, मैं कुछ अलग महसूस करता हूं। तो हमारे दर्शनों ने, सब दर्शनों ने इस बात को मान्य किया, आपकी जो अनुभूति है स्वानुभूति, विशद विवेचन प्रत्यालोचन और ब्रह्म जगत माया दर्शन, स्वानुभूति का अमर प्रकाशन। स्वानुभूति ही जीवन में श्रेष्ठ है। आपकी जो स्वानुभूति है उसके हिसाब से आपको लगता है कुछ पथ बन सकता है, बनाइए। गुरु कहता है अंत में लौट करके उसी जगह आओगे जहां से उपनिषद कहती है सा न पुनरावर्तते, फिर कोई वापस लौट करके नहीं आता, वहां पहुंच जाओगे। चलते चलते और चलते चलते उस जगह पहुंच जाओगे जहां से कोई लौट कर नहीं आता। इसी धारा को समझाने के लिए इस देश के अंदर द्वैत, अद्वैत, शुद्धाद्वैत, द्वैताद्वैत, तमाम दर्शन, सांख्य, चार्वाक, कपिल मुनि का, महर्षि कणाद का और प्रत्यक्ष भगवान बुद्ध का इसी भूमि पर ये सारा दर्शन, जो सारी यात्रा चल रही है सनातन काल से, जिसका साक्षात्कार मनुष्य ने इस धरती पर किया, इस भूभाग पर किया, वह भूभाग जो तिब्बत की उपत्यकाओं से प्रारंभ होकर के और दूर हिंदू सागर, जिसको हमने हिंद महासागर नाम दिया है, वहां तक जाता है। इस भूमि को ही यह प्रभु कृपा से एक विशेष आशीर्वाद मिला हुआ है कि सनातन काल से जो आध्यात्मिक भावधारा इस भूमि पर चल रही है, उसने सब मतों का, सब मनों का सम्मान करते हुए उस एक परमात्मा तत्व को ही, उसकी साधना को ही, उसको पहचानने और जानने को ही विभिन्न मार्गों से, और उसी को कहा सर्व समावेशी सर्व समन्वय। गांधी का जीवन भी प्रारंभ होता है तो इसी मार्ग से प्रारंभ होता है। काठियावाड़ नाडियाड में पोरबंदर, जहां वो जन्मे, तो उनकी माता आती थी वैष्णव परंपरा से, मां का नाम पुतलीबाई, और जो उनके पिता थे करमचंद, उनके पिता थे उत्तम चंद, ये व्यवसायी परंपरा से अलग अलग मत मान्यताओं को लेकर चलते थे। लेकिन माँ जो है वो कहते हैं प्रणामी जो कृष्ण भक्ति का संप्रदाय है, कृष्ण वैष्णव प्रणामी वैष्णव, उस संप्रदाय को मानते हुए उस एक अखंड की साधना करती थी। और इसलिए बचपन में गांधी के जीवन में हम देखते हैं, मोहनदास के जीवन में, कि कैसे वो जगी उस जिसकी लीला चल रही है इस अखंड जगत में, उसके प्रति आकर्षण तो मां ने जगाया, क्योंकि वह जो जीवित पुत्रिका का अथवा कुछ व्रत रखती थी तो उसमें था कि जब तक वो चंद्रमा दिखेगा नहीं, पानी की बूंद डालेंगे नहीं मुंह में। और एक दिन तो ऐसा हो गया कि बादल घिराए, वो चंद्रमा दिखता नहीं था। एक रात बीती, दूसरा दिन गया, दूसरी रात बीती, तीसरा दिन आया, तीसरी रात मोहनदास कहते हैं कि मैं मां से कहता था, कभी कभी बादलों के झुरमुट में वह जो चंद्र खेलता था गगन में, दिखता था, गायब हो जाता था, जिसको हम लोग लुका छिपी कहते हैं। वो लुका छिपी कर रहा था, ये दौड़ के माँ को बुलाते थे, मामा चंद्रमा आया है, चलो देखें। तो बाहर निकलते ही चंद्रमा गायब हो गया। माँ कहती थी, बेटा ऐसा लगता है भगवान की इच्छा नहीं है कि मैं पानी ग्रहण करूं, जब दिखेगा तभी ग्रहण करूं। ऐसा उन्होंने अपने माँ के अंदर जो उपवासशीलता देखी, व्रत देखा, और एक प्रकार से उनके जीवन के अंदर जो बाद में इस देश के लिए, समाज के लिए कठोर भावना आई, जिसको उन्होंने सत्याग्रह और बाद में उपवास का नाम दिया, सत्तर दिन, साठ दिन लंबे लंबे उपवास उनके जीवन की एक तरह से सिद्धि बन गए। वो उपवास की महिमा उनको मां से ही मिली। दूसरे को कष्ट नहीं देना, तुम्हारी मान्यता है तो दूसरे को कष्ट नहीं, मुझे अपने को ही कष्ट देना है। और वो आत्म तत्व वह कभी किसी कष्ट में नहीं रहता, वह न सुख में रहता है न वह दुख में रहता है। वो कहां रहता है हम उस पर नहीं जाता, लेकिन यहां से जो यात्रा चल रही है उस यात्रा ने ही उस बालक के जीवन में भारतीय दर्शन, भारतीय धर्म, भारतीय समाज, इस व्यवस्था को गहरे अंकित कर दिया। और इसलिए गांधी ने जब ग्राम स्वराज का नारा दिया, उन्होंने कहा संसार के अंदर जितनी राज्य की व्यवस्थाएं हैं, जो स्टेट मशीनरी है, management machinery of the society है, अनेक प्रकार की विकसित हुई है संसार में, अनेक अनेक सभ्यताओं में। हम्मुराबी संहिता अलग लिखी गई, मिस्र में कुछ अलग व्यवस्था आई, चाइना में कुछ अलग व्यवस्था आई, लेकिन सब व्यवस्थाओं को देखते हुए उन्होंने कहा भारत ने जो ये ग्राम व्यवस्था दी ये बड़ी अद्भुत दी। और वो कैसी ग्राम व्यवस्था दी? वो उस ग्राम व्यवस्था का रूप कहां से प्रकट होता है? तो हमारे यहां कहा गया यद पिंडे तत् ब्रह्मांडे। इस पिंड में जो है, इस शरीर में या इस पृथ्वी के पिंड में या हमारे सौर मंडल में, यही सारे ब्रह्मांड का सत्य है। ब्रह्मांड के सत्य को जानना है तो नासा वगैरह ने तो बड़े-बड़े स्थापित कर दिए हैं संयंत्र, और कुछ छोड़ा नहीं दुनिया के कण कण जो है। अभी भी लोग कह रहे हैं कि अभी तो आपने जो पूरा है उसका एक प्रतिशत नहीं खोजा आपने, ब्रह्मांड कहां तक खोजोगे?
अब विज्ञान जगत ही कह रहा है उसको कहां से, वो तो हमने तो कहा हरि अनंत हरि कथा अनंता। अरे अनंत को कहां तक खोजोगे? अनंत को खोजने के लिए कहां तक मशीनरी लगाओगे? गॉड पार्टिकल खोज रहे हो 27 किलोमीटर अंदर जाकर के स्विट्जरलैंड बर्न में। दुनिया भर के रॉकेट साइंसेस लॉन्च कर दिए हैं, मंगल में जीवन है, कहां जीवन है, जीवन खोजने चले हो। और ये अरबों जो मनुष्य मर रहे इस धरती पर, उनमें जीवन क्यों नहीं देख रहे? हजारों करोड़ लाखों करोड़ खर्च कर रहे हो, कहां जीवन खोज रहे हो? ये जो बच्चे जरा निकलो sarnath के बाहर, इस काशी की धरती के बाहर, बच्चे छोटे छोटे हैं। रामधारी सिंह दिनकर लिखते हैं, आज भी बात सकते हैं कि कुत्तों को मिलते दूध भात, श्वानों को मिलते दूध भात, भूखे बच्चे अकुलाते हैं, मां की गोदी में ठिठुर जाड़े की रात बिताते हैं। झोपड़पट्टी बनी हुई है सड़क के किनारे। ये हिंदुस्तान का चित्र वास्तविक नहीं है, ये चित्र तो इन 200 साल की देन है, अंग्रेजी लूट की देन, जिसके कारण गांधी जैसे मनुष्य को इस धरती पर आकर के इस महाविनाशक सभ्यता के रस्से को बाहुबली की तरह थामना पड़ा। यह रस्सा उन्होंने थाम लिया। वो जान गए ये महाकाय गिरेगा, ये संसार का नाश करेगा, ये महाविनाशकारी सभ्यता ये ध्वस्त होगी, इसके सारे सिद्धांत, सारा साइंस धरा का धरा रह जाएगा, मनुष्य त्राहिमाम कर उठेगा। ये उन्होंने अपने हृदय की गहराई से बचपन की अवस्था में ही जान लिया। और इसलिए जब उनके घर में इसका प्रबल बहस छिड़ी कि गांधी पढ़ेगा कहां हायर एजुकेशन के लिए, तो 1888 में जब वो लंदन रवाना हुए लॉ की पढ़ाई करने के लिए, तो कहते हैं सबसे कठिन जाति अपमान। तुलसी बाबा ने लिखा, उन्होंने कहा जाति का अपमान स्वीकार करूंगा। जाति से बहिष्कृत हो गए। क्यों? समंदर पार नहीं जा सकते, तो उन्होंने घर में वचन देना पड़ा, वचन देता हूं कभी शराब को स्पर्श नहीं करूंगा, पर नारी को माता के ही समान देखूंगा। फिर मुझे वह उपनिषद कालीन श्लोक याद आता है जो हमारे हितोपदेश ग्रंथों में आया, मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत। और ये जो धन है ये मिट्टी के समान, माता पराई क्या है? पराई स्त्री मां के समान, पराया धन मट्टी के समान। ऐसा जानने का जो दर्शन है, वही दर्शन गांधी ने अपनी मां पुतली बाई को वचन दिया, मां कभी नहीं करूंगा, विदेश जा रहा हूं, मांस छूंगा नहीं, परिवार की परंपरा अक्षुण्ण रखूंगा, पराई स्त्री को देखूंगा नहीं, किसी प्रकार का नशा नहीं करूंगा, ऐसे ही पवित्र रहूंगा जैसे पवित्र भाव से तुमने मुझे पाला है। और इसलिए विदेश गए। लेकिन उनका मन जो है उस सभ्यता के ऊंचे ऊंची अट्टालिकाओं को देख करके कभी उसमें रमता नहीं था। अभी आदरणीय मनोज जी ने बहुत सुंदर विषय बहुत विस्तार से रख दिया। मैं तो इतना विस्तार से इतने कम समय में नहीं रख सकता, क्योंकि मेरे लिए समय की सीमा बड़ी मुश्किल हो जाती है। ये कुशल लोग हैं जो बहुत कम समय में बहुत ज्यादा बात कह देते हैं। तो एक पुस्तक का जिक्र कर रहे थे, संजोग से मैं वो पुस्तक ही पढ़ता हुआ आ रहा था, रखी है रामचंद्र गुहा की, जो गांधी के 1914 में भारत आने के बाद और आज़ादी उनके यहाँ से महाप्रयाण तक, उसमें वर्णन आता है। जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी देखने गए तो उसकी भव्यता बताने लगा गाइड, तो उनकी आंखें उदास हो गईं, मन करुणा से भर गया। उन्होंने कहा, आपने जो महान अट्टालिकाएं खड़ी कर दी हैं, इसके पीछे मानवता का जो भयानक शोषण किया है आपने, वह भी मुझे बार-बार आवाज देता है। मैं अपने देश की दुर्दशा देखता हूं, इस बिल्डिंग की भव्यता देखता हूं, इस बिल्डिंग को देखकर अपनी मातृभूमि की दुर्दशा देखता हूं। ठीक यही बात जो उनकी, मुझे जब मैं नौ में पढ़ता था तो उनकी पुस्तक थी मेरी कारावास कहानी, सुशीला नैयर जी ने उसको लिखा था। उसको पढ़ा तो उसमें उदाहरण मिलता है कि जब वो कुतुब मीनार देखने गए, कुतुब मीनार देखने गए तो गाइड उनको बताने लगा कि महात्मा जी, ये जो देख रहे हैं ना सात मंजिला भवन ऊंचा चढ़ा हुआ आसमान को छू रहा है, उस समय देश का सबसे ऊंचा भवन था। इसकी सीढ़ियों में तमाम ध्वस्त किए हुए जो मंदिर हैं उनके पत्थर लगा दिए गए हैं, उनकी मूर्तियां यहां प्रतिष्ठित कर दी गई हैं, जिस पर चढ़ करके आप ऊपर जाएंगे। गांधी जी का रिएक्शन क्या था? जैसे ही गाइड ने कहा वैसे ही कहा, उतरो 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 उतरो। तुरंत उतर करके और प्रणाम करके कहा, ऐसे भवन पर मुझे चढ़ने नहीं है जिसमें असहिष्णुता है, जिसमें पर संप्रदाय के लिए, दूसरे विचार के लिए, दूसरे मत के मानने वालों के लिए अश्रद्धा है, उससे मेरा जुड़ाव नहीं हो सकता उस विचार से। वो तुरंत वापस आ गए।
और इसलिए उन्होंने जो ग्राम देखा भारत का, वो स्वावलंबी ग्राम देखा। वह ग्राम जैसे शरीर स्वावलंबी है, यह शरीर अपना सारा कार्य स्वयं ही करता है, दूसरे की आंख से नहीं देखता, अपनी आंख से देखता है। अपने घ्राण से यह श्वास लेता है, अपने नाक से, अपने पेट से पचाता है, अपने भुजबल से अपने जीवन को गढ़ता और बढ़ाता है। वैसे ही ग्राम रचना, विज्ञान ने कहा हर कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया है। अब ये शरीर में भी हर कोशिका सेल्फ डिपेंडेंट है, सेल्फ सस्टेन्ड है। उसका दूसरी कोशिका से बहुत तारतम्य नहीं है। तारतम्य कैसा है? ऐसा है कि एक दूसरे के बिना जीवित नहीं रहेंगे, एक जाएगा तो दूसरा भी जाएगा। इस तरह का तो आपस का अन्योन्याश्रित संबंध है, लेकिन जीवन में ऊर्जा के लिए सब कोशिकाएं स्वतंत्र हैं। ये स्वतंत्रता और उनकी अन्योन्याश्रितता इस शरीर के विज्ञान से ही भारतीय धर्म दर्शन ने हजारों साल पहले समझ ली और इसलिए कहा मनुष्य को इंद्रियों का गुलाम नहीं होने देंगे। मनुष्य न इंद्रियों का गुलाम होगा और न किसी राजकीय व्यवस्था का गुलाम होगा। उसके जरूरत के लिए जो भी चीजें आवश्यक होंगी वो जहां रहेगा वहीं बनाएगा। और इसलिए हर गांव भारत का वह सेल्फ डिपेंडेंट, सेल्फ सस्टेन्ड। इसी को गांधी ने कहा ग्राम स्वराज है। ये हमारे शरीर में, जिसको लोकमान्य तिलक ने कहा और गहराई से कहा, स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, कोई इसे छीन नहीं सकता हमसे, और मैं इसको लेकर रहूंगा अंग्रेजों से। यह सिद्धांत, ये फिलॉसफी, ये पॉलिटिकल दर्शन जन्म कहां से लेता है? Where is originates from? It's originates from itself, from the soul of the human body. ये स्वराज्य वहां से जन्म लेता है। यह कॉपी पेस्ट नहीं है। हमारी स्वराज्य पर, हमारे शरीर पर दूसरे की आत्मा का शासन नहीं हो सकता। वैसे ही नहीं हो सकता जैसे हम ब्रिटेन पर जाकर के आधिपत्य जमा लें और कहें हटो यहां से, वैसे ही हमारे शरीर पर हमारा ही शासन होगा। और इसलिए स्वराज्य का जो मूल कल्पना है, उपनिषद भी इसको कहता है, गीता भी उसको कहती है, भगवान बुद्ध भी उसको कहते हैं, इदम शरीरम क्षेत्रम कौन्ते कुंती पुत्र, ये शरीर ही वो स्थान है। और इसलिए सारे दर्शनों ने संसार के कहा, कि वो परमात्मा कहाँ रहता है, वो अदृश्य, अवर्णनीय, अतुलनीय कहाँ है? सातवें आसमान पर है। वही मैंने बात शुरू की, नासा ने सारे आसमान खोज डाली, वो दिखता नहीं कहीं, वो दिखता नहीं। तो इनके वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंस कहते हैं वो है ही नहीं। और इस देश के दर्शन ने, इस देश के आम आदमी ने, निरक्षर आदमी ने भी गांव में रह करके समझ लिया वो कहां रहता है, इस शरीर में ही रहता है। ये शरीर ही परमात्मा का मंदिर है, इस शरीर में ही वो निवास करता है। वो दिखेगा कैसे? अब इसको लेकर के बहुत बहस हुई है। इसको लेकर के ही भारत के अंदर सारा का सारा शास्त्र ज्ञान, दर्शन ज्ञान, मत पंथ संप्रदाय खड़े हुए। आपस में उनका संबंध कैसा? सब जो है सेल्फ सस्टेन्ड हैं, अपने दर्शन में पूर्ण हैं, लेकिन कैसे पूर्ण हैं? अन्योन्याश्रित हैं, एक दूसरे से हटते ही सब समाप्त हो जाएंगे। उनका ऐसा पारस्परिक संबंध है। और इसलिए गांधी का जो ग्राम है वहीं से आता है। जिस समय गांधी थे उस समय तो तमाम सोर्सेस से जानकारी नहीं मिलती थी, लेकिन अब जो ब्रिटिशर्स के दस्तावेज हैं, सोर्सेज हैं, जो सेल्फ एक्सप्लॉइटेटर थे, उनके ही दस्तावेज अब सामने आ गए। पहले तो दबा के रखा आपने, अब वो सब एक्सपोज हो गए, तो आपका चरित्र भी पता चल गया हमको। वो दस्तावेज ही बताते हैं कि भारत का गांव कैसा था, भारत के गांव में कौन सी चीज नहीं बन रही थी और कैसी बन रही थी। संसार के अंदर क्वालिटी के लेवल पर कोई मुकाबला नहीं था। हमारे भारत अध्ययन केंद्र में जापान के एक प्रोफेसर इंडोलॉजी के वो आए थे, प्रोफेसर कितामुरा ताइदो। बहुत सुंदर उन्होंने बात कही, मैं हर जगह बताता हूं। उन्होंने कहा आज का भारत देख करके आप ये कल्पना नहीं कर सकते कि हम जापानियों के मन में भारत की क्या कल्पना रही। आज के भारत की हम बात नहीं करते। आज का भारत तो जैसी इंद्रियां दुख बहाती हैं, मनुष्य को भटकाती हैं, उससे भी ज्यादा भयानक भटकाव का शिकार हो गया है आज का भारत। इंद्रियों में ही घूम रहा है, उससे बाहर देख नहीं पा रहा है आज का भारत।
जिस नैतिक चार चरित्र आदर्श की बात जो ग्यारह सूत्र प्रोफेसर उमेश सिंह जी ने बताए, जिसको हमने धर्म के आधार पर बहुत पहले व्याख्यायित किया। धृति क्षमा अस्तेयम शौचम इंद्रिय निग्रह, धीर विद्या सत्यम क्रोधो दशकम धर्म लक्षणम। उस धर्म की ही हमने इस भारत भूमि में हत्या कर दी। धर्म अब कहां बचा? अब ये तो अपने अपने अहंकारों को लेकर जूझने वाले संप्रदाय और उन संप्रदाय के स्वनाम धन्य गुरु बच गए। भारत का जो मूल विचार है वो ऐसा एक शव हो गया है जिसका शवोच्छेदन करने में हर प्रकार के लोग जुटे हुए हैं। वह भारत है क्या? तो उसके बारे में जो अब रिपोर्ट्स आ रही हैं, तो प्रोफेसर कितामुरा ताइदो कहते हैं कि आज भी जापान की लोकोक्तियों में एक बात कही जाती है, वो क्वालिटी के संदर्भ में कही जाती है। कोई जापानी कोई अच्छी चीज बना लेता है और इस चीज को उसका कोई मित्र पूछता है, अरे तुमने क्या बनाया है, या उसको कुछ शिकायत करता है उसके बारे में, तो वो जापानी पलट करके जवाब देता है, सुनो तुम अभी इस काबिल नहीं हो कि इसको चेक करो, इस पर जो है भारत के आदमी इसकी प्रशंसा कर चुका है, भारत की मुहर इस पे लग चुकी है। वो लोकोक्ति है उनकी। जैसे हमारे यहाँ लोकोक्ति है, कोई लाट साहब हो क्या, कोई लाट गवर्नर हो गए हो, गांव में चले जाइए, कोई झगड़ा वगड़ा करिए तो वही कहेंगे, कोई लाट गवर्नर हुए हो। अभी लाट गवर्नर शब्द इनके सब कॉन्शियस माइंड में कहाँ से घुसा हुआ है? ये लॉर्ड गवर्नर घुसा हुआ है। लॉर्ड गवर्नर वायसराय जो अंग्रेजों ने सभ्यता शुरू की, उसमें उन्होंने समझा कि यही यही सबसे आदमी पावरफुल है, इसलिए कोई कलेक्टर भय हो, कलेक्टर डीएम, अभी हमारी व्यवस्था के शब्द नहीं थे लेकिन हमारे गांव-गांव में प्रचलित हैं। वैसे ही जापान में प्रचलित है कि क्वालिटी अगर है, अगर भारतीय व्यक्ति ने किसी चीज की तारीफ कर दी हमारे, तो समझो बहुत अच्छी बनी है। हजारों साल से वो परंपरा आज भी लेकर के चलते हैं। और इसलिए जो बृहत्तर भारत है आज भी, वो भारत था क्या भगवान बुद्ध के समय, जिसका वर्णन हम साहित्यिक रूप से लिटरेरी उसका एविडेंसेस पा जाते हैं, जिसके लिए दुनिया खींची चली आती थी और तक्षशिला से नालंदा तक, वही भारत महात्मा गांधी के मन में भी बार बार प्रकट होता था। मैं कौन, वही भारत हूं महात्मा, उसको पुनर्जीवित करो। कैसे पुनर्जीवित होगा? अपनी राख से पुनर्जीवित होगा। क्यों? अमर हैं सभी हम, निडर हैं सभी हम, कि सर पर हमारे वरद हस्त करता, ये जो हमारा धर्म है, हमारा जीवन मूल्य है, हमारा समाज है, ये जीवित है।
आज भी इसके अंश, इसके संकेत हमारे ग्रामों में बिखरे पड़े हैं। लेकिन दुर्भाग्य क्या हुआ, हमने जो संविधान अडॉप्ट किया, अगर भाई सबसे बड़ी गलती मैं कहता हूं, जो मैं कभी मेरे मन से श्राप निकलता है गोडसे को लेकर, इसी कारण से निकलता है। कैसा महापाप उस आदमी ने किया। गांधी अगर दो वर्ष तीन वर्ष जीवित रह गए होते केवल, और दो वर्ष ही नहीं, 26 जनवरी 1950 तक वो रह गए होते, ये भारत का स्वरूप नहीं जाता मित्रों, कभी नहीं जाता। ये रूप ना हम देखते। वो संविधान तब जब बनता तो गांधी की आंखों के चश्मे से गुजरता। एक शब्द भी गांधी, गांधी कैसे थे? मैं डॉक्टर अंबेडकर का भी मैंने बड़ा गहन अध्ययन किया है, लेकिन अपने सिद्धांत को जिसको सत्य माना, अगर उस सत्य को स्वीकार नहीं करोगे, इसी जगह अपना जीवन छोड़ दूंगा। मेरा सत्य जो है वो सार्वजनीन सत्य जिसको मैंने समझा है, वो मेरा प्राणों से भी प्यारा है। और इसलिए जब अंग्रेज कम्युनल अवार्ड लेकर के आए और उन्होंने कहा कि भारत की ये जो डिप्रेस्ड जातियां हैं यही पैदा किए, मैं बार बार इस विषय को उठाता हूं, कोई भारतीय समाज ने, किसी व्यवस्था ने ये डिप्रेस्ड सोसाइटी को जन्म नहीं दिया। ये जन्म अंग्रेजों ने दिया है। कैसे दिया है उसके लिए कभी आप मुझे बुलाएंगे, अलग सत्र होगा। ये डिप्रेस्ड जातियां जो इनको अंग्रेजों ने जन्म दिया, पहले डिप्रेस्ड क्रिएट किया और क्रिएट करके और फिर कहा separate electorate. Why separate electorate to them? Because you are the exploitator. आप एक्सप्लॉइट करते हैं उनको, अनटचेबल्स आपने क्रिएट किया, हमारे ऊपर अपना पाप हमारे ऊपर डालते चले गए और डाल करके और वो कानून लेकर के आए कम्युनल अवार्ड की इनका जो वोट है, इनका जो कैंडिडेचर है, इन्हीं में से तय होगा, इनको वोट भी यही देंगे। और what was the reason behind this decision? Why they want to create such separatism in the Hindu society? Because their sole aim was to divide this society so deeply, so dangerously, they will in future will not come again against the British Raj. Churchill कहता था बूढ़ा फकीर झुट्टा आदमी है, ये जीवित रह गया तो ब्रिटिश शासन कोलैप्स कर जाएगा। ये उसकी अंदर की सोच थी, वो उसकी आत्मा से डरता था। मैं आपको बताऊं, अरबों सोल खड़े हो जाएंगे, इंद्रिय चालित जितने सोल हैं, जो इंद्रियों से चलते हैं, एक अरब, डेढ़ अरब, दो अरब आदमी एक तरफ खड़ा हो जाएगा और अपनी आत्मा के प्रकाश से रोशन, अपने सत्य प्रकाश से रोशन एक सोल अलग खड़ा हो जाएगा। ये डेढ़ अरब सोल को हटना पड़ेगा पीछे। क्यों हटना पड़ेगा? गांधी ने कहा प्रहलाद की परंपरा हमसे हमको मिली है। अपने घर में ही अपने बाप को चुनौती दे रहा था। सत्याग्रह इस देश का कहां से शुरू हुआ है? प्रहलाद के पास हथियार नहीं था, प्रहलाद के पास कुछ नहीं था। वो तो एक छोटा बच्चा जो भाषा भी ठीक से नहीं जानता था, वो अपने पिता की गोद में ही जो इंद्रियों का मैनिफेस्टेशन था भौतिक समृद्धि का, उसकी गोद में ही वो बच्चा खेलते हुए कहता था हरि ओम हरि ओम हरि ही हरि, यानी वो सतनाम जो भी कह लीजिए आप, ओम तत्सत, वही सत्य है पिताजी। वह बेवकूफ आदमी क्या बात करता है, मैं सत्य हूं, इंद्रियां सत्य हैं। जो फिजिकल अपीयरेंस है, जो materialistic interpretation of the world है, that is the ultimate truth. इसके खिलाफ बार बार वो बच्चा कहता था, नहीं पिताजी झूठ बोलते हो। तो जब तक वो बच्चा रहा तब तक तो पिता सुनता रहा। अब वो बच्चा बोलता कहां से था? मैं जरूर मानता हूं उनकी मां के अंदर ऐसा गुण रहा होगा, क्योंकि बच्चा हमेशा मां को अपने पिता से ज्यादा प्राथमिकता देता है। मां भी आजीज आ गई थी, जैसे मंदोदरी रावण से आजीज आ गई थी, वैसे हिरण्यकश्यप की पत्नी भी आजीज आ गई थी। ये गलत बोलता है, ये झूठ बोलता है। और इसलिए उस प्रहलाद को सारी प्रजा के सामने ही इसको पहाड़ से फेंक दो, इसको जहर पिला दो, हाथी से कुचलवा दो, और अंत में सब जगह से बचता हुआ जब वो चला आया छोटा सा बच्चा, तब हिरण्यकश्यप ने कहा अपनी बहन को ही, बहन सारे उपाय व्यर्थ हो गए इसकी हत्या करने के, मैं बाप हूं इसलिए इसका गर्दन नहीं दबा सकता, थोड़ी सी जिसको कहते हैं कि मर्यादा बची रहनी चाहिए, लेकिन तू अगर चाह ले तो कल को खत्म हो जाए। भैया क्या करें? अरे लगा आग, इसमें बैठा इसको लेकर के भाग नहीं पाएगा, और मैं चाहता हूं अपने सामने ही इसको भस्म होते हुए देखना। क्यों? ये तो अब वो सिंबॉलिक मत जाइए, विष्णु हरि क्या है, वह परम सत्व जो है वही हमारे आपकी जीवन में कैसा बसता है, मैं उसको भी दो मिनट में इंटरप्रेट करके बात समाप्त करूंगा। वही इसको खत्म करिए, उसी की चर्चा करता है, मुझसे उसकी चर्चा सुनी नहीं जाती। दुर्योधन की तरह बोलता है, जानामि धर्मम न च मे प्रवृत्ति, जानामि अधर्मम न च मे निवृत्ति। मेरी धर्म को मैं सब सुनता हूं, लेकिन सुनिए लॉर्ड कृष्णा, कोई मेरी रुचि नहीं है उसमें। और अधर्म सब जानता हूं कि मुझे गड्ढे में ले जाएगा, लेकिन क्या करें, गुण ही गुण में वर्तते हैं। ये जो शरीर है जिसको तुलसी बाबा ने कहा तामस तनु कछु साधन नाई, ये तमा तामसिक शरीर है। उस तामसिक शरीर में सात्विक विचार आता नहीं है। इसलिए वह दुर्योधन कहता है कि मेरी कोई अधर्म से निवृत्ति हो ही नहीं सकती, मुझे आप जो कहेंगे धर्म धर्म ने, मैं अधर्म करूंगा। आप कहेंगे ये करो ए, मैं करूंगा बी। तुम कहोगे सुबह, मैं कहूंगा शाम। तो कहे ना, न ठीक उसकी कोई बात मौलाना हाली ने कहा। वो जब इस देश के अंदर मध्यकालीन समय था, न ठीक इसकी कोई बात समझो, ये दिन को दिन कहे तो रात समझो। मौलाना हाली कहते हैं, किसके लिए कहते हैं? जो देखते हैं कि ये खड़ा हो रहा है रसखान, ये खड़ा हो रहा है दारा शिकोह, अरे पूरा का पूरा ये जो मेटेरियलिस्टिक अप्रोच पर स्टेब्लिश हुआ मुगल साम्राज्य उनकी आंखों के सामने ढहता चला जा रहा है। तब वो कहता है इनकी बात ठीक न समझो, ये भारत वाले हैं, ये दिन को दिन कहें तो रात समझो। और ऐसा ही वह प्रहलाद के सामने तो हम जानते हैं मित्रों, आज तक वह होलिका हिंदुस्तान की धरती पर हर साल धधकती है, हर साल धधकती है। आज भी प्रहलाद हर साल बचता है, आज भी रावण हर साल मारा जाता है। मेटेरियलिस्टिक अप्रोच लेकर के दुनिया के संसाधनों पर कब्जा करने वालों, दुनिया के लोगों को अपनी सुख सुविधा के लिए उनकी मूल जमीन से निर्वासित करने वालों, उनको कष्ट, दुख और अनंत प्रकार के तकलीफों में ढकेलने का प्रयत्न करने वालों, सदा ध्यान रखो, यह देश उस परमात्म तत्व को मानने वाला और जो परंपरा शंकर, बुद्ध, गांधी, कबीर से चली आई, वह उस परंपरा को मानने वाली भूमि है। ये तुम्हारा जो सारा साम्राज्य है उसको वैचारिक रूप से इस भूमि पर हम परास्त करेंगे। और यह ग्राम स्वराज्य, मैंने कहा अगर गांधी जीवित रह गए होते तो what should be the preamble language of the preamble of this our constitution, what is today और what it should be. There is not a single mention, single word mention of the Gram Swaraj. हम भारत के लोग, भारत को एक संप्रभुता संपन्न, और फिर क्या क्या है शब्द आप सब जानते हैं, उसमें समाजवादी सेकुलरिज्म भी जुड़ गया अमेंडमेंट के द्वारा। लेकिन जो शब्द जोड़ना चाहिए था वो जोड़ा ही नहीं।
बाद में के संथानम साहब ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इस विषय को रखा, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। तो जो पंचायती राज और ग्राम की प्रणाली लेकर आए, लेकिन क्या गांव लेकर के आए आप? इतना डिवीजन डाल दिया है, विभाजन के बीज डाल दिए हैं कि सारा भारतीय समाज जो एक था आज आमने सामने खड़ा हो गया है, मरने मारने को उतारू हो गया है। गांधी के सपनों की हत्या गांधी के ही देश में कर दी। कोई भारत सरकार गांधी के आदर्श पर नहीं चलती, कोई भारत सरकार वर्तमान नहीं, आजादी के बाद से लेकर आज तक। They are driven by the new world order in the leadership of the European ethos. And there are two points, North Pole, South Pole, two pole. There European ethos will exist, the Asian ethos will disappear. Asia की रोशनी जब चमकेगी, और एशिया कहा तो भारत ही समझना चाहिए, भारत कहा तो मूल्य समझने चाहिए जो मानवीयता के लिए, मानव के एग्जिस्टेंस के लिए जरूरी है। और इसलिए इसका दर्शन ही कितना भिन्न है जो गांधी ने समझा। अद्वैत वेदांत के भी उपासक बने और भारत के सब दर्शनों को उन्होंने अपने जीवन के अंदर अवगाहन किया। तो उसके पीछे का कारण यही था कि वह जो दर्शन आया, मित्रों मैं केवल दो मिनट लेकर के समाप्त हूं, मैं समझता हूं आप लोग बहुत देर से बैठे हुए हैं, कि वह अंक प्रणाली से मैं आपको बता देता हूं, मैथमेटिक्स से ज्यादा समझ में आता है। जो सत्य है वो गणित भी है, जो सत्य गणित में है भारत का, वही सत्य गांव में है, वही भारत का सत्य संगीत में है, भारत का वही सत्य राजनीति में है, भारत का वही सत्य साइंसेज में गया है। भारत ने हर चीज में उस परमात्मा की साधना की है। जब आपको हाथ जोड़ते हैं तो आपको नहीं जोड़ते हैं, आपके भीतर वो जो ज्योति बैठी हुई है, राम राम जी, वो परमात्मा ज्योति आपके अंदर है, उसको प्रणाम करते हैं। अपनी दुकान बढ़ाते हैं, उसको भी प्रणाम करते हैं। कहीं गलती से कुछ ग-, पा-, पाप हो जाता है, हे भगवान क्षमा करना। ये अध्यात्म भाव आया कहां से? ये जो चैतन्य भाव है वह जो परमा, परमा, परमात्मा मैनिफेस्टेड है, व्यक्त परमात्मा, व्यक्त ब्रह्म, जिसको हमने चित्त चैतन्य रूप कहा, वो हमारे आपके शरीरों में सब प्रकार के जीवों में विराजमान है। लेकिन एक दूसरा अव्यक्त है, वो बोलता नहीं है, वो अव्यक्त कहाँ है? वो इस, इस टेबल में भी है, इन दीवालों में है, इन खंभों में है। और इसीलिए जब एक और मेटेरियलिस्टिक अप्रोच का पुरोधा हिरण्यकश्यप, उसने भी पूछा, प्रहलाद से ही पूछा, पता तेरा हरि कहाँ है, जब वो होलिका से निकल आया। और उसने खूब जम के अपनी गदा मारी खंभे पर। ये खंभा अव्यक्त है, इस खंभे से ही कहा वह भगवान नरसिंह रूप में प्रकट हुए और उसको लेकर के खत्म कर दिया। उस समय उसका कैसा रूप था वो भागवत में सुनाई पड़ता है। भागवत की चर्चा इसलिए क्योंकि उनकी मां भागवत थी, भागवत पुराण पढ़ती थी, अपने बच्चों को भी सुनाती थी, और इसलिए जीवन में निर्भीकता, निडरता, किसी से नहीं डरेंगे, सत्य के लिए अपना सारा जीवन ही दे देंगे, कभी भयभीत नहीं होंगे। हमारा धर्म ही हमारा आचरण है, और इसलिए वह जो अव्यक्त ब्रह्म है वो सारे कण कण में छाया हुआ है। हमने कहा वो कैसे गणित है वो आपको बताता हूं एक मिनट में। हम लोग संस्कृत में पढ़ते हैं, जो अंक लिखते हैं वो अंक अब लिखना हम भूल गए। हमने अपना सब छोड़ दिया, अंग्रेजी के चक्कर में हमने सब नाश कर दिया। हम इतने इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में चले गए कि हमारा सब खराब है। ये तो मित्रों मैं धन्यवाद देता हूं हमारे dalai lama और तिब्बत की परंपरा का, जापान का, इन देशों ने भारत को जगाया दोबारा। अरे जागो, क्यों सो गए हो तुम लोग? जागो, नहीं तो ये आप उपनिवेश ही था। ये ये बाहर के लोगों ने भारत को बार बार जगाया। का चुप साज रहा हनुमाना, अरे क्यों सो गए हो तुम लोग? तुमने संसार को हजारों साल तक जब तक लीडरशिप दी, संसार के अंदर अन्याय और अन्याय नहीं चला। इसी भूमि पर मैं जाना नहीं चाहता इतिहास में। वो लिखता है ना, यूनान मिस्र रोमा सब मिट गए जहां से, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं तुम्हारी। है? हाँ, अरे दुनिया की प्राचीन सभ्यताएं तुम्हारे साथ जन्मी थी, इस धरती से उठ गईं, उनका नाम लेने वाला कोई नहीं बचा धरती पर। तुम आज भी बचे हुए हो, तुमसे जरूर कोई अपेक्षा है उस परमपिता की।
वो बार बार आता है, इसीलिए बुद्ध बनकर, कबीर बनकर, सूर बनकर, तुलसी बनकर, गांधी बनकर, रविदास बनकर वो चेतना की महान ज्योति राशि छोड़ जाता है धरती पर। क्यों? इस देश के कण कण में उसके प्रति, उस अखंड शक्ति के प्रति एक विश्वास है। उसका विश्वास जानने के लिए ही ये शरीर है, उसको मानने के लिए ये इस भूमि पर हमारा प्राकट्य है। वो कण कण में व्याप्ता है और जब वह मिल जाता है तब इस संसार में कुछ पाना शेष नहीं रहता। उसके लिए इस देश में स्वर्ग जैसे सुखों वाले राजमहल में महावीर जन्म लेकर के अपने घर से निकलते हैं और रमते रमते उसको देखते देखते अपने शरीर का भी विस्मरण कर जाते हैं, मैं शरीर नहीं हूं, मैं ज्योति रूप हूं। तमसो मा ज्योतिर्गमय। उसी के लिए बुद्ध अपना सारा छोड़ देते हैं। क्या है पिताजी, क्या लेकर करूंगा? इसी प्रश्न पर अपने पिता से नचिकेता उलझ जाता है। ये क्या बता रहे हैं आप हमको धर्म? ये धर्म नहीं है। बूढ़ी गायों को आप कहते हैं कि दान कर दें, ये धर्म नहीं है। उसके विरुद्ध उनका बेटा नचिकेता ही खड़ा हो जाता है। वो कौन सी वह रोशनी है? वह रोशनी है जिसको कश्मीर शैव दर्शन ने कहा, जिसको हमारे सब दर्शनों ने स्वीकार किया। वह परमात्मा क्या है? वह बिंदु रूप है। सृष्टि के आदि काल में वह परमात्मा इस संपूर्ण संसार ब्रह्मांड को खींच करके गहन ध्यान अवस्था में डूबता है। ये जो हम देखते हैं भगवान बुद्ध बैठे रहते हैं अपनी शुद्ध मुद्रा में, वो जो गहन ध्यान अवस्था है वो परमात्मा की ही अवस्था है। उस गहन ध्यान अवस्था में बिंदु पर जब वह फोकस हो जाते हैं तब ये सारा संसार क्या हो जाता है? ये गैलेक्सीज, ये तारे, ये धरती, ये मंडल, ये सब के सब शून्य में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो जैसे ही वह परमात्मा बिंदु रूप होते हैं, वैसे ही ये सारा संसार शून्य रूप हो जाता है। ये संसार शक्ति की, शक्ति का ही सारा प्राकट्य है। ये जो पदार्थ है, ये कौन है शक्ति?
और शैव दर्शन ने कहा कि यह वह परमात्मा जब बिंदु रूप में बदलते हैं तब उनको ब्रह्म कहते हैं। वो शिव ही हैं, कुछ भी कहिए उनको, वो शिव हैं। बिंदु रूप में जब हो जाते हैं तब वह ब्रह्म अवस्था कहलाती है। और वह ब्रह्म जब होते हैं तो यह सारा संसार अंधेरे में भटकता है, कुछ नहीं रहता, सब जगह शून्य ही शून्य, शून्यवाद का सृजन होता है। लेकिन जैसे ही वह जो शक्ति है, वो शक्ति जो कण कण व्यापी है, जिसको हमने जगत जननी पराम्बा भगवानी के रूप में रियलाइज किया, वो शक्ति सारे संसार में उसी का प्रभामंडल दिखता है। वह शक्ति शिव से अभिन्न है। करोड़ों वर्ष में वह शिव को जगाती है। तो यह क्या होता है, इस शून्य को भी चेतना आ जाती है। क्यों? वह परमात्मा जब आंख खोलते हैं तब यह जो शून्य बिंदु से शून्य की यात्रा यह एक में बदल जाती है। वह एक प्रथम स्पंदम, स्पंदे से प्रथम, वो पहला जो वाइब्रेशंस है गहन ध्यान अवस्था से निकलते ही, वह ध्यान अवस्था से निकलते ही जो पहला वाइब्रेशन है वह एक होता है। और एक होता है, यहां से संसार की लोक यात्रा शुरू होती है। लेकिन जैसे ही वह संसार चालू होगा तो उसके पालन की व्यवस्था भी आएगी। तो वह दूसरा जो रूप आता है वह विष्णु रूप आता है, दो होता है। और फिर तीसरा जो आता है, जो बना है, इसको वापस लेंगे, यानी फिर जाएगा उसी में मिलेगा। कहां से? जहां से आया है। तो यह विष्णु रूप रुद्र रूप में बदल जाता है। और यही हमारे यहां कहा, ये जो ब्रह्म, शिव, विष्णु और इनकी तीन शक्तियां हैं, ब्राह्मी, लक्ष्मी, नारायणी और पार्वती। यह श्री यंत्र बन गया। इसके बीच में वह बिंदु ही है, वो बिंदु ही प्रधान है। अब इस बिंदु को लेकर इतनी बहस है, इतनी बहस है, इसके इतने दर्शन है, इसकी डेप्थ में जाने पर। और उन्होंने कहा कैसे मान ले बिंदु है, आपने डिवीजन किया होगा, दो से जरा चार को डिवाइड कर दीजिए, टू टू फोर, दो बचता है। लेकिन जरा दो से पांच को डिवाइड करिए, two to five when you will divide, what will happen? Two to four, remaining one.
एंड दो से तो वन डिवाइड नहीं होगा, तो what will you do? Then you will get a point in right side of two decimal. वो पॉइंट रखते ही आपको शून्य मिल जाएगा। Then you will get a zero. Without converted into a point you will not get a zero. This is the rule. ये रूल दुनिया को बताया किसने? ये गणित का सत्य है। This is the truth of mathematics. And what I am trying to say you, this is the truth of the this metaphysical. वह बिंदु ही है और इसलिए सारे जगत में उसी की लीला है। सारे जगत में उसकी लीला है। कौन हिंदू, कौन मुस्लिम, कौन सिख, कौन ईसाई, क्या फिलॉसफी पढ़ा रहे हैं आप हमको? ये ये क्या बांट रहे हैं दुनिया को धर्मों के धंधे में? ये क्या अपने सांप्रदायवाद को हमारे ऊपर थोप रहे हैं? लाखों साल से इस धरती में उसी अखंड परमात्मा का राज्य चला है। और इसलिए इस इंद्रियों को जीतना है तो क्या करना होगा? जो भगवान ने बताया स्वयं अपने मुंह से, इंद्रियों को जीत लो। दुख को जीतना है क्या करना होगा? स्वयं को जीतना होगा। आत्मनम मोक्षार्थ जगत हिताय च, अपनी आत्मा की मुक्ति के लिए ये भयानक बंधन में है। यह जो फाइव सेंसेस हैं, पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां, जिन्होंने इस जीव को बांध करके रखा हुआ है, ये जीव बंधा हुआ है। ये क्या है? उसकी क्रीड़ा है। शैव दर्शन ने कहा भगवान शिव की क्रीड़ा है। भगवान बुद्ध ने कहा यह स्वतः ही है। कबीर ने भी कुछ कहा। जगत गुरु शंकराचार्य ने कहा एक ही है, अद्वैत है। अलग अलग सबकी मान्यताएं, लेकिन मूल भाव सबका एक ही है कि यह जो जन्मों जन्मांतर की यात्रा चल रही है, यह जो मेटलिस्टिक अप्रोच है, इससे पार जाकर के उसको देखना होगा और फिर इस जीवन यात्रा को पूरा करना है। और इसके गए बगैर होगा नहीं। इसलिए मैंने कहा इंद्रियों पर आप कंट्रोल करना चाहते हैं, इंद्रियों पर कंट्रोल करने के लिए, सेंसेस पर कंट्रोल करने के लिए उस अग्नि को जगा लो। ये इंद्रियां कभी नहीं मानेंगी, मान ही नहीं सकती। एक आवश्यकता पूरी, दूसरी खड़ी, दूसरी पूरी, तीसरी खड़ी। मैं ग्रेगर की थियरी खड़ी, मैं उस मैनेजमेंट में भी जाना नहीं चाहता। क्या क्या थियरी खड़ी है सब हम सब जानते हैं। एक बम आया, दूसरा बम लाओ, दूसरा आया, तीसरा लाओ, चौथा आया, चौथा लाओ। अभी मैं शिकागो गया, बोले दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग कौन सी है? ये देखिए स्काई डेक, 120 मंजिल ऊंचा। बोले बुर्ज खलीफा बन गया है, अब वो सबसे ऊपर हो गया है। लेकिन इसके पहले हम ही थे, तो हमने कहा बुर्ज खलीफा कब तक रहेगा नंबर एक, फिर कोई खड़ा हो जाएगा लेकर के। तो क्या यही सबसे बड़ा है?
तो उन्होंने कहा कि इंद्रियों को कंट्रोल करने के लिए एक ही साधन है जहां ये दंडवत हो जाते हैं, जिसको उपनिषदों ने कहा वहां मृत्यु भी नहीं जा सकती। जन्म की बिसात क्या है? सूर्य को छोड़ दो, न तत्र सूर्य भाति न चंद्र तारकम नेमा विद्युतो कुतो अयम अग्नि। इस अग्नि की औकात क्या है? ये जो सांसें चलती हैं उसी का रोज पूजन करती हैं जो अंदर बैठा हुआ है। ये जो इंद्रिय सुख हम लेते हैं उसका दृष्टा वही है, और इससे निकल करके उसकी तरफ जाना है। तो क्या कहा है? उसको जपो, उसको जानो। इसीलिए इस देश में हर चीज में नारायण नारायण, भैया नारायण नारायण, हरि बोलो हरि बोलो, राम बोलो राम बोलो, यही बोलता हुआ इस देश चलता आया है हजारों साल से अपने हर काम में। हम छोटे थे, बाबा गेहूं तोलवाते थे, तराजू में हमारे तोलने वाले जो किसान थे, एक है राम, एक है राम, दुई है राम, दुई है राम, पांच राम, किलो को भी राम में देते थे। ये राम राम कहने की कहां से प्रणाली आई? अरे इसलिए आई क्योंकि इस कण कण में उसी को देखा है। आप में भी उसी को देखते हैं, आप नहीं देखते अपने को, हम देखते हैं आपको, और इसलिए आपको दंडवत कर जाते हैं। वह ज्योति दंडवत कैसे करती है? एक बार कल्पना कर लीजिए, गहन अंधेरा हो जाए और ये शरीर, इस शरीर को हम छोड़ दें, आपको नहीं लगता वो ज्योति रहेगी? वो ऐसा टिमटिमाती हुई इस संसार को चमकाती घूमती है। उस परम ज्योति पर ही इस देश ने आस्था की, उसी ज्योति पर गांधी ने आस्था की, और इसके कारण ही ग्राम स्वराज का जो उन्होंने विषय लिया, मनुष्य की मुक्ति का विषय है। मशीन में मत फंसना। मैं समझता हूं समय ज्यादा हो गया, मैंने पहले ही कहा कि मेरे लिए समय बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कोई बिंदु पर मैं जाता हूं तो फिर मैं उसमें अपने आप, ये प्रभु का क्या कहें, गलती है मुझसे, क्षमा चाहता हूं उसके लिए आपसे, वो मैं उसमें जाने लगता हूं। तो मशीन में नहीं फंसना, इन बड़ी बड़ी अट्टालिकाओं के चक्कर में नहीं पड़ना। वो एक बूढ़ा फकीर जो दे गया इस संसार को, वो भारत का महान दर्शन ही उसने साक्षात समझा दिया। और इसलिए अनय अत्याचार ये चलने वाले नहीं हैं, न चले हैं न चलेंगे, ये मिट जाएंगे। पचास साल, सौ साल, दो सौ साल, कोई एक ज्योति आपके अंदर से खड़ी हो जाएगी, ये सब, ये सब जो बड़े बड़े अनय अत्याचार के पुतले हैं, ये सब भस्म हो जाएंगे। मैं इतनी बात कहकर अपनी बात समाप्त करता हूं।
अत्यंत आध्यात्मिक वक्तव्य के साथ मुख्य वक्ता ने अपनी बात को पूर्ण किया। अब मैं सभा के अध्यक्ष और इस संस्थान के श्रद्धेय कुल सचिव डॉक्टर आर के उपाध्याय जी से अनुरोध करता हूँ कि अपना अध्यक्षीय वक्तव्य देकर कार्यक्रम को आगे बढ़ाएँ।
गांधी जी के 150वीं वर्षगांठ के अवसर पे जो हम लोगों ने विगत 3 अक्टूबर से ही ये कार्यक्रम चल रहा है विभिन्न रूपों में, इस अतिशा हाल में बैठे हमारे मंच पे मुख्य वक्ता प्रोफेसर राकेश उपाध्याय जी, काशी हिंदू विश्वविद्यालय के भारतीय अध्ययन केंद्र में आप प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर मनोज सिंह जी, हिंदी विभाग काशी हिंदू विश्वविद्यालय, और इस सभागार में बैठे हुए आचार्य वृंद, कर्मचारीगण, मेरे प्रिय छात्र छात्राओं, ये आज दूसरा गांधी जी के जीवन और उनका दर्शन पे दो महाविभूतियों से हम लोगों को सुनने का अवसर मिला। हम सभी जानते हैं कि गांधी जी का जो विचार, जो, जो उनके जीवन जीने का जो कला और जिस तरीके से उन्होंने अपने जीवन को एक विचार के रूप में, एक आदर्श के रूप में समाज के सामने रखा, कहा जाता है कि उनका जीवन ही एक संदेश है। मैं ऐसा महसूस करता हूं और आप सभी जानते हैं कि क्या उस समय की परिस्थितियां थीं। भारत देश मेरा गुलाम था, तमाम तरह की समस्याएं थीं, जबकि उनका जो जीवन था वो ऐसे परिवार में पैदा हुए थे जहाँ की सा-, सारी सुख सुविधाएं थीं। उन्होंने विदेश में लॉ की उपाधि प्राप्त करने के बाद एक वर्ष के लिए दक्षिण भा-, दक्षिण अफ्रीका गए और 21 वर्ष तक जो भारतीय मूल के लोग थे, जहाँ किस रूप में वो जी रहे थे और उनकी जो दुख और दुख की जो स्थिति थी उससे इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने यही संकल्प ले लिया कि समाज में कैसे जो मानवता करा रही है उसके लिए ही उन्होंने अपना पूरा सर्वस्व जीवन हम जिएंगे। मित्रों, वो हमेशा इस बात को मानते थे कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी से जीवन तो हम उसका स्तर सुधार सकते हैं, लेकिन जो उससे संवेदनशीलता और मानवता की रक्षा करने के लिए जो भारतीय संस्कृति है उसको जब तक समझे बिना हम मानवता की रक्षा नहीं कर सकते। वो इसीलिए इस बात के लिए हमेशा वो चिंतित रहा करते थे और सत्य का जो उन्होंने प्रयोग किया दक्षिण अफ्रीका में, वो भारतवर्ष में आने के बाद भी वो सिलसिला उन्होंने अपने अपने तरीके से उसको जारी रखा, चाहे वो दांडी यात्रा हो या असहयोग आंदोलन हो या खिलाफत आंदोलन हो या भारत छोड़ो आंदोलन हो। ये सच था कि उनके विचार उस समय कुछ ऐसे लोग थे जो राजनीतिक फलक पे भारतवर्ष के विचारों में मतभेद थे, लेकिन इसके बावजूद भी जो उनकी चिंता थी वो भारत आज़ादी के स्वतंत्रता के अलावा भी वो सोचते थे कि भारत आज़ाद होने के बाद भी क्या हमारे देश में जिस चीज़ के लिए हम लड़ रहे हैं वो चीज़ें होंगी, वो रहेंगी कि नहीं रहेंगी। अपने अपने तरीके से उन्होंने, चाहे वो हर व्यवस्था को ठीक करने का, चाहे शिक्षा का क्षेत्र रहा हो या राजनीति का क्षेत्र रहा हो या किसी अन्य और भी विषय रहे हों, उस पे उन्होंने हमेशा सूचिता की बात की कि जब हम धार्मिक रूप से यदि चीज़ों को भारतीय संस्कृति जिसके लिए जानी जाती है, जैसा कि हमारे प्रोफेसर राकेश उपाध्याय जी ने और मनोज सिंह जी ने आपके सामने विस्तार से इसका चर्चा किया, हम ये मानते हैं कि भारतीय संस्कृति, जैसा कि हम लोग कभी-कभी मैं कहता भी हूँ कि सुख सपना दुख बुलबुला दोनों हैं मेहमान, सबका स्वागत कीजिए जो भेजे भगवान। ये हमारी भारतीय संस्कृति की परंपरा रही है कि हम अभाव में भी जी सकते हैं, लेकिन स्वाभिमान के साथ कोई समझौता नहीं कर सकते। मित्रों, ये जो शोषण करने की प्रवृत्ति थी अंग्रेजों के दिलो दिमाग में, और जिस तरीके से हमें जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे, संप्रदाय के नाम पे बांट करके वो राजनीति किया करते थे, इस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से समझते थे। और अपनी उस समय काल खंड में जो उन्होंने अपने विचार लोगों के सामने रखे और जिस तरीके से उसका प्रस्तुतिकरण किया, वो आप सोच सकते हैं कि ऐसे जननायक, ऐसे जननेता थे कि इनके आवाहन पर हजारों की संख्या में, लाखों की संख्या में लोग घर बार छोड़ करके बाहर निकल आते थे। वो कैसी विभूति रही होगी, वो कैसी लोग रहे होंगे, वो कैसे उनके अंदर सत्य के प्रति उनकी जो घोर आस्था थी और जो, जो, जो जिस चीज़ को रूप में व्यक्त करना चाहते थे वो करते थे। ये सच था कि अंतर्विरोध रहते हुए भी उनकी बातों को लोग मानते थे कि जो कह रहे हैं वो मानवता के लिए कह रहे हैं, जो लोगों के दिलो दिमाग में जो दुख व्याप्त है, जो, जो उनके रहन सहन का जो तौर तरीका है, जो अंग्रेजों ने जो इस तरीके से शक्ति के माध्यम से जो कुचलने का प्रयास करते थे, स्पेशली अठारह सौ सत्तावन की आप प्रथम जब स्वतंत्रता आंदोलन का शुरुआत हुआ, गदर हुआ, अंग्रेजों ने शक्ति के से उसको कुचलने का प्रयास किया। इसके बाद भी उभरते हुए जो लोग भी इस तरह के लोग थे, अपने अपने तरीके से अंग्रेजों ने उनको रास्ते से हटाने का काम किया। लेकिन गांधी जी अपने सशक्त विचार और सशक्त जो उनका प्रभावशाली व्यक्तित्व था, जो उनके चिंतन थे, जो उनकी विचारधाराएं थीं वो इतने समसामयिक थीं, प्रासंगिक थीं कि सभी लोगों ने उसको लोहा माना। और आज भी मैं ऐसा महसूस करता हूं, आप सभी लोग जानते हैं कि विश्व में शक्ति को जो हमारे खास करके जो विकसित देश हैं वो चाहते हैं कि शक्ति के बल पे हम अपना साम्राज्य को स्थापित कर देंगे, लेकिन कहीं न कहीं आप देख लें कि हिंसा का जो प्रभाव है मिडिल ईस्ट में वो क्या इस दुर्दशा हो रहा है, मानवता वहाँ किस तरीके से प्रभावित हो रही है और किस तरीके से लोग वहाँ जीवन जी रहे हैं। ये चीज़ 19वीं शताब्दी में या 20वीं शताब्दी में उन्होंने इस चीज़ को पहचान लिया था कि केवल शक्ति के माध्यम से आप किसी देश का उत्थान या किसी राष्ट्र का उत्थान नहीं कर सकते। मित्रों, मैं समय ज़्यादा हो गया है और साढ़े ग्यारह बजे से आप लोग बैठे हुए हैं और मुख्य वक्ता विभिन्न बिंदुओं पर उन्होंने अपनी बातों को आपके समक्ष रखा है। मैं अपनी बात कम शब्दों में ही कह करके समाप्त करूंगा। ये सभी जानते हैं कि जो भोग है वो दुख का कारण है और जो संतोष है वो सुख का कारण है। वो हमारी जो भारतीय संस्कृति है वो आध्यात्मिकता और संतोष पर आधारित है। मित्रों, हम सभी जानते हैं कि जीवन में यदि अध्यात्म को लोग ग्रहण करेंगे और संतोष के साथ रहेंगे तो बहुत ऐसे जीवन में जो दुख हैं वो स्वतः ही खत्म हो जाएंगे। ऐसा उनकी धारणा थी, ऐसा उनकी उनका मानना था कि विसंगतियां तो समाज में रहेंगी, लेकिन हम उन विसंगतियों का समाधान या उससे कैसे हम दूर हो सकते हैं। इसलिए महात्मा गांधी हर विषय पर उन्होंने अपने अपने विचार को रखा है और मैं समझता हूं कि उनका विचार आज भी उतना ही प्रासंगिक है और उसको जितने लोग या देश के जो शीर्ष नेता पे नेतागण हैं, यदि उसका कुछ भी अंश वो स्वीकार कर लें और अपने व्यवहार में लाना शुरू कर दें तो ये निश्चित रूप से देश के उत्थान के लिए, राष्ट्र के उत्थान के लिए वो एक बहुत उपयोगी होगा। मित्रों, इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आप सबको साधुवाद देता हूं। और केरला टीम स्पेशली जो 10 लोग गए वहां उन्होंने जिस तरीके से काम किया और जो आपने भेजा हमें व्हाट्सएप पे, मैंने देखा कि हमारी टीम बहुत अच्छी तरीके से वहाँ बाढ़ से जो प्रभावित गांव थे और ख़ास करके उन गांवों को, उन कस्बों को इन्होंने चयन किया जहां सबसे ज़्यादा प्रभावित था, वहां पहुंचना मुश्किल था। मैं उनको भी साधुवाद देता हूं, धन्यवाद देता हूं। और यहाँ बैठे हुए इतने देर से इस सभी गांधी जी के विचारों पे जो विभिन्न आयाम है, जो विभिन्न उनके कृतित्व हैं, उन पे आपने बड़ी तल्लीनता से सुना, उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
विद्वान वक्ताओं के विद्वत वक्तव्य से एक बात बिल्कुल स्पष्ट हुई कि गांधी जी ने भारत को गांव का देश न केवल कल्पित किया, बल्कि उनके संपूर्ण जेहन में यह बात थी कि जब तक भारत के गांव का विकास नहीं होगा, भारत का विकास नहीं हो सकता। विद्वान मुख्य वक्ता जी ने बताया मानव शरीर से गांव की तुलना करते हुए कि जिस तरह यह हमारा शरीर स्वावलंबी है, इसी तरह जब तक गांव स्वावलंबी नहीं होंगे तब तक देश का कल्याण नहीं हो सकता। ये बात बिल्कुल स्पष्ट रूप से सामने आई। पंडित राम नरेश त्रिपाठी के द्वारा कही गई दो पंक्तियों में गांधी जी की बात मुखर होकर सामने आती है, जिसके कारण उन्होंने यह सब कुछ किया। अपना शासन आप करो, बस यही शांति है, सुख है। अपना शासन आप करो, बस यही शांति है, सुख है। पराधीनता से बढ़कर जग में न दूसरा दुख है। पराधीनता से बढ़कर जग में न दूसरा दुख है। गुलामी से बढ़कर दूसरा दुख संसार में कोई नहीं है। और वो गुलामी महात्मा गांधी की दृष्टि में केवल राजनीतिक गुलामी नहीं थी। राजनीतिक दृष्टि से तो हम स्वतंत्र हो चुके हैं, लेकिन क्या महात्मा गांधी की दृष्टि में जो स्वराज था, जिस स्वराज की उन्होंने कल्पना की थी, क्या वास्तव में हम उसे अंगीकार कर पाए हैं? शायद बहुत कम, बहुत कुछ करना बाकी है। एक बड़े सार्थक विषय पर व्याख्यानमाला अपने अंतिम पड़ाव की ओर अग्रसर है और इस महायज्ञ में अंतिम समिधा डालने के लिए आज अपने बीच अग्रज प्रोफेसर डॉक्टर बाबूराम त्रिपाठी जी से अनुरोध करता हूं कि आभार ज्ञापन के द्वारा आज के इस कार्यक्रम को समापन और पूर्णता की ओर ले जाएं। अग्रज प्रोफेसर डॉक्टर बाबूराम त्रिपाठी जी।
<clears throat> मित्रों, आज अगर गांधी जी रहे होते और ये क्रांतिकारी भाषण सुनते तो शायद उन्हें बड़ी खुशी होती और वो आश्चर्यचकित हो जाते कि मेरे विषय में कितनी अच्छी अच्छी कल्पनाएं की जा रही हैं और मुझे मनुष्य से देवता बना दिया गया है। गांधी जी को अगर हम मनुष्य ही माने, मनुष्य के रूप में उन्हें देखें, तो उनके प्रति बहुत ही उचित न्याय होगा। मुख्य वक्ता ने प्रोफेसर राकेश उपाध्याय के ज्ञान के सागर में गांधी के विचार शायद बह गए।
एक अवसर उनको विश्वविद्यालय और देगा कि समय लेकर के आएंगे और गांधी के विचारों पर, गांधी के व्यक्तित्व कृतित्व पर सम्यक प्रकाश डालेंगे। डॉक्टर साहब, हम इतना पढ़ा लिखा व्यक्ति तो मैंने आज तक देखा ही नहीं। और डॉक्टर साहब ने बड़ी बड़ा खेद व्यक्त किया कि हम लोग अंग्रेजियत से त्रस्त हो गए, भटक गए, लेकिन डॉक्टर साहब ने 25% भाषण अपना अंग्रेजी में ही दिया। तो हिंदी का कल्याण कैसे होगा? मैं हिंदी का अध्यापक हूँ। कल भी हमारे एक वक्ता आए थे, वो भी अंग्रेजी में ही झाड़ गए। तो अच्छा है, दूसरी भाषाओं का ज्ञान भी बहुत ज़रूरी है और अपनी बात को कहने का एक अच्छा ढंग भी है। हिंसा और अहिंसा की बात आई, गांधी जी अहिंसा के पुजारी थे, लेकिन उसी समय अहिंसा कहाँ तक सार्थक थी हमारी आज़ादी की लड़ाई में, दिनकर जी के शब्दों में सुन लीजिए। हिंसा का आघात तपस्या ने कब कहाँ सहा है, देवों का दल सदा दानवों से हारता रहा है। हमारी अहिंसा उस समय हिंसा के सामने पंग हो गई थी। अगर हमारे क्रांतिकारी जो भाई न रहे होते, शायद आज आज़ादी हमारे लिए सपना ही बन करके रह जाती। इसलिए गांधी का जितना योगदान है उससे कहीं अधिक हमारे देशवासियों का, जिन्होंने फांसी के फंदे पर हंसते हंसते लटक गए, उनका अनुपम योगदान रहा है। तो मित्रों, एक सुखद सूचना आपको दे रहे हैं। हमारे बीच में हमारा एक विद्यार्थी है, तेंजिन योनतोन। इनका जन्मदिन 2 अक्टूबर है। गांधी को यह विद्यार्थी जीता है। 2 अक्टूबर को गंगा जी के किनारे जाते हैं और गरीबों को भोजन देते हैं। गंगा में क्या कहते हैं कि मछलियाँ छोड़ते हैं। तो ऐसा व्यक्ति गांधी को जीता है। और इस कार्यक्रम में गांधी जी के ऊपर जो दो व्याख्यान हुए हैं, इसमें सबसे अधिक सहयोग तेंजिन योनतोन जी का है। मैं चाहता हूं कि इनको खतक देकर के इनका सम्मान किया जाए। इन्हीं शब्दों के साथ आपको पुनः पुनः कोटिशः धन्यवाद, क्योंकि श्रोता होना बड़ा कठिन कार्य है। बोलने के लिए तो हम कुछ झाड़ देंगे, लेकिन बैठ कर के इत्मीनान से सुनना ये बहुत बड़ी बात है। इसलिए आप सबको विशेष रूप से मैं धन्यवाद देता हूँ और अपने वक्ताओं को के प्रति मैं धन्यवाद का। हमारे संस्थान के परिवार के सदस्य हैं, आभार व्यक्त कर देते हैं, लेकिन अपने लोगों को धन्यवाद देना तो हमें लगता है कि एक औपचारिकता होगी। फिर भी बहुत बहुत धन्यवाद।